स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो इस सेशन का यानी कि 2024-25 का ये पहला वन शॉट है, पहले चैप्टर का units and measurement. तो जो जो यहाँ पे स्टूडेंट्स नए हैं मैं उनको बता दूं, मेरा नाम है ashu ghai और हम लोग science and fun पे दिल और दिमाग से पढ़ाते हैं। हमारा मकसद है कि हम चीज़ों को पढ़ाएं ना, लेकिन साथ-साथ समझाएं। तो इस चैनल पे हम लोगों ने 11th के एक्सपेरिमेंट्स के साथ वन शॉट लास्ट ईयर डाले थे, लेकिन एक चैप्टर का वन शॉट यानी कि units and measurement, हमने units and measurement चैप्टर को 4-5 पार्ट्स में डाला था। तो सोचा क्यों ना इस बार units and measurement को हम लोग वन शॉट में डालें और आगे जाके आपके पास जो वन शॉट आने वाले हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से आने वाले हैं। लास्ट ईयर सारे वन शॉट्स एक्सपेरिमेंट के साथ डाले गए थे, इस बार कुछ नया करने की सोच रहे हैं, वो आप देखिएगा। बट ये जो पहला चैप्टर है units and measurement, इसमें एज सच कोई एक्सपेरिमेंट्स तो नहीं होते हैं, बट हाँ इसको डेली लाइफ से बार-बार कनेक्ट करेंगे ताकि हमें फिजिक्स को पढ़ने में मजा भी आता रहे साथ-साथ। चलिए तो चैप्टर को शुरू करते हैं units and measurement को। अगर आप लोगों ने NCERT न्यू वाली खरीद ली है तो मैं आपको एक फैक्ट बता दूं कि इस चैप्टर के अंदर पहले पैरेलैक्स, पैरेलैक्स मेथड हो गया, एरर्स हो गया, ये सारे टॉपिक भी थे। जिसके पास पुरानी एनसीईआरटीज हैं अभी भी, उनके पास ये देखने को मिलेगा कि उनकी किताब में पैरेलैक्स मेथड हो गया, एरर्स हो गए, ये वाला पूरा हिस्सा होगा। लेकिन ये वाला पूरा हिस्सा हमारे सिलेबस से डिलीट हो चुका है, न्यू सिलेबस से सीबीएसई के डिलीट हो चुका है। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं सबसे पहले units and measurement में क्या होता है यूनिट्स। unit से भी पहले हम लोगों को यहाँ पे बात करनी चाहिए कि क्वांटिटी क्या होता है। यूनिट्स को पढ़ने से पहले हम लोगों को यहाँ पे जानना चाहिए कि क्वांटिटी को क्या बोलते हैं, क्वांटिटी क्या होता है। देखो क्वांटिटी वर्ड आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा, लेकिन क्वांटिटी का मतलब क्या होता है? तो anything which we can measure, ऐसी कोई भी चीज जिसको हम लोग नाप सकते हैं, जिसको हम लोग मेजर कर सकते हैं, उसको हम लोग क्वांटिटी कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे टाइम, क्या टाइम को हम लोग नाप सकते हैं? तो आप बिल्कुल नाप सकते हैं। आप ये वीडियो देख रहे हैं, नीचे टाइम चल रहा होगा, आपके सामने घड़ी में भी चल रहा होगा, टाइम को हम लोग नाप सकते हैं। क्या हम लोग मास को नाप सकते हैं? क्या हम लोग फोर्स को नाप सकते हैं? बिल्कुल। तो ये सारी चीजें हमारे लिए क्या हो जाती हैं, क्वांटिटीज हो जाती हैं। क्या हम प्यार को नाप सकते हैं? आंसर है प्यार को नहीं नाप सकते। मुझे पता है आपके मन में उसके लिए बहुत प्यार है, लेकिन उसके लिए आपके मन में कोई प्यार नहीं है बेटा, सॉरी फॉर that. But क्या आप ये प्यार को नाप पा रहे हो? नहीं, आप ऐसे बोल देते हो बस। प्यार को नापा नहीं जा सकता, प्यार एक क्वांटिटी नहीं है, नफरत एक क्वांटिटी नहीं है, हैप्पीनेस खुशी एक क्वांटिटी नहीं है, तो इनको नापा नहीं जा सकता। अच्छा, आप जिन जिन को नापा जा सकता है उनको नापने के लिए हमने अलग-अलग यूनिट्स बना रखी होती हैं। तो यूनिट्स क्या होती हैं? आप कह लो ऐसे वर्ड्स, ऐसे सिंबल जिनको हमने बनाया है या डिराइव किया है क्वांटिटीज को नापने के लिए इन्हें कहा जाता है यूनिट्स। अब जैसे कि अगर मैं बोलूं कि भैया मुझे किसी का मास नापना है, तो मास के लिए हमने अलग-अलग यूनिट्स बना रखी है। जैसे कि मिलीग्राम आपको पता है हमने बना रखा है, ग्राम बना रखा है, किलोग्राम बना रखा है। ये तीनों चीजें या और भी बहुत सारी हैं। ये नाप तो क्या ही रही हैं, ये नाप तो मास ही रही हैं। जैसे केमिस्ट्री में आपको पता होगा हम लोग ग्राम पर मोल या AMU atomic mass unit में, इन सब में मास को कैलकुलेट करते हैं। हम नाप तो क्या ही रहे हैं, नाप तो हम मास ही रहे हैं ना, लेकिन अलग-अलग यूनिट्स हैं। ऐसे टाइम के लिए आपके पास सेकंड्स है, मिनट है, आवर्स है, डेज है, वीक है, मंथ है, सेंचुरी है, डेकेड्स है, ईयर, बहुत सारे मतलब कि कहने का मतलब हमारे पास unit है टाइम को नापने के लिए। तो यूनिट्स क्या होती हैं, जो किसी भी क्वांटिटी को नापने में हमारी मदद करती हैं। अब यूनिट्स जो होती हैं या क्वांटिटीज जो होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं, एक होती है फंडामेंटल और एक होती है डिराइव्ड। फंडामेंटल कौन सी होती हैं? ऐसी कोई भी यूनिट्स या क्वांटिटीज जिनको हमने एज्यूम किया है, जिनकी यूनिट्स को हमने एज्यूम किया है, उनको कहीं से हमने प्राप्त नहीं किया है, जिनको हमने एज्यूम किया है, जो एजम्पशन पे बेस्ड हैं, उन्हें हम लोग कहते हैं फंडामेंटल यूनिट्स। तो हम हमारी फिजिक्स में ऐसी सात फंडामेंटल यूनिट्स होने वाली हैं, सेवन थाला फॉर अ रीजन, सात फंडामेंटल यूनिट्स होने वाली हैं जिनको हमने एज्यूम किया है, जिसके पीछे कहीं ना कहीं कोई ना कोई कहानी है। अब एग्जाम्पल के तौर पे आप सब जानते हैं, एक एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं, लेट से एक जग, एक, एक, एक स्टोर का नाम है मोबाइल स्टोर, तो ऑब्वियस सी बात है उसमें मोबाइल मिलता होगा, तो क्योंकि वो एक स्टोर है और उसमें मोबाइल मिलता है तो नाम पड़ गया उसका मोबाइल स्टोर, ये हो गया डिराइव्ड नाम। लेकिन स्टोर को स्टोर क्यों कहते हैं? तो ये एक फंडामेंटल बात है। मतलब मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं अलग सा, फिजिक्स में भी आएंगे वापस से हम लोग। जैसे कि कैमरा मैन, कैमरा क्या होता है भाई आपको पता है ना, कैमरा मैन कौन होता है? ऐसा मैन जो कैमरा को संभालता हो। लेकिन कैमरा का नाम कैमरा क्यों पड़ा, मैन का नाम मैन क्यों पड़ा? ऑब्वियस सी बात है इसके पीछे कोई ना कोई कहानी जरूर रही होगी और आपको जानने की जरूरत नहीं है। ऐसे सबकी चीजों के नाम जानोगे, उसकी कहानी जानोगे तो जीवन बीत जाएगा। तो फंडामेंटल सात ऐसी यूनिट्स है जिनके पीछे कोई कहानी है, लेकिन उन सातों से ऐसी बहुत सारी, कोई सर्टेन नंबर नहीं है, मैनी थाउजेंड्स ऑफ और यूनिट्स हैं जो इन सातों से ही बनी है, इन्हें कहा जाता है डिराइव्ड यूनिट्स। अगर आप नहीं समझो अभी तक तो आप समझ जाओगे। तो फंडामेंटल यूनिट्स वो हैं जिनको आपने कहीं से डिराइव नहीं किया है, ये एज्यूम्ड है, इनको एज्यूम किया गया। ऑब्वियस सी बात है इन सब के पीछे कोई ना कोई किस्से कहानियां हैं जो कि आगे जाके आप लाइफ में धीरे धीरे पढ़ते चले जाओगे। लेकिन ये सात क्वांटिटीज हैं जिनकी जो unit हैं ये डिराइव्ड यूनिट्स नहीं है, हमने इन्हें कहीं से प्राप्त नहीं किया है, ये एज्यूम्ड हैं, ठीक है, ये एजम्पशन पे सारा जीवन चल रहा है। जैसे कि मास के लिए हमारे पास unit है किलोग्राम, है ना। अब किलोग्राम को हमने एज्यूम किया है, ग्राम कैसे बना भाई? ग्राम बना किलोग्राम के हजार टुकड़े कर दो, समर ऐसे ऐसे करके। अब हमारे पास टाइम है, टाइम को हम लोग किस में नापते हैं? सेकंड में, है ना। करंट को एम्पियर में, लेंथ को मीटर में, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस को नापना हो तो मोल में नापते हैं। ये आपके लिए हो सकता है नया हो। ल्यूमिनस इंटेंसिटी, रोशनी को नापना हो, इंटेंसिटी ऑफ लाइट को नापना हो तो हम कैंडेला में नापते हैं, सीडी इसका सिंबल होता है।
टेम्परेचर आप सबको पता है केल्विन में नापते हैं के। अब टेम्परेचर की तो डिग्री सेल्सियस भी होती है unit, डिग्री फ़ारेनहाइट भी होती है, बट यहाँ पे ये जो हमने unit लिखी है ये सारी यूनिट्स कौन सी unit है, फंडामेंटल है। इनके पीछे कोई किस्से कहानियां होंगे, लेकिन हम अभी ये मान के चल रहे हैं कि हमने इन्हें एज्यूम किया है। लेकिन इसके अलावा जो भी आपके मन में आ रहा है, चाहे वो स्पीड हो, वेलोसिटी हो, फोर्स हो, एक्सेलरेशन हो, प्रेशर हो, कुछ भी हो, वो सब इन्हीं सातों से मिलके बने हैं और इसलिए उन्हें क्या भी कहा जाता है, डिराइव्ड। आओ एग्जाम्पल के तौर पे बात करते हैं फोर्स के बारे में। शायद आप सबको पता है फोर्स की unit जो होती है वो न्यूटन होती है, लेकिन ये जो न्यूटन unit है ये फंडामेंटल नहीं है, ये डिराइव्ड है, ये इन सातों से ही मिलके बनी है। कैसे मान लें हम ये सातों से मिलके बनी है, आओ जरा चेक कर लें। I hope आपको पता हो कि फोर्स का फॉर्मूला होता है मास इनटू में एक्सेलरेशन। नहीं पता है तो कोई बात नहीं, धीरे धीरे पता लग जाएगा। देखो इस चैप्टर को आगे बढ़ाने से पहले मैं बता दूं, इस चैप्टर में from first class to tenth class जितने भी फॉर्मूले हमने पढ़े हैं उनका इस्तेमाल हो सकता है, तो इसीलिए आपको फॉर्मूले आने चाहिए। अगर आपको फॉर्मूले नहीं आते तो आप ये मत समझना कि मैं कमजोर हूँ। ऑब्वियसली बात है सेवन्थ एट्थ में पढ़े गए फॉर्मूले आप भूल गए होगे, तो वो धीरे धीरे रिवाइज होंगे, आप समझ जाओगे। अब जैसे कि फोर्स का फॉर्मूला है, हो सकता है फोर्स, क्योंकि पूरी टेंथ में फोर्स का फॉर्मूला कहीं पे यूज नहीं हुआ, तो इलेवेंथ में आते आते बच्चा भूल जाता है। बट आपको जब मैं बोलूँ कि फोर्स का फॉर्मूला मास इनटू एक्सेलरेशन है, तो आपको थोड़ा बहुत धुंधला धुंधला याद आना चाहिए कि हाँ यार ये हमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है। और अगर नहीं याद आ रहा फिर भी तो मैं चाहूंगा कि आप साथ में लिखते चले जाएं, इन्हें याद भी करते चले जाएं। आगे जाके इलेवेंथ में भी ये दोबारा रिपीट होंगे। तो फोर्स का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, मास इनटू में एक्सेलरेशन होता है, ठीक है भाई, होता है। अब इस हिसाब से फोर्स की अगर मैं unit निकालना चाहूं तो मास के लिए हम लोग निकालते हैं केजी, और एक्सेलरेशन के लिए हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था, निकालते हैं मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगले चैप्टर में इसको दोबारा पढ़ना है वैसे तो, बट स्टिल ठीक है। अब आप मुझे बताओ, जो फोर्स की unit थी अभी तक वो न्यूटन थी, बट क्या मैंने फोर्स की unit KG metre per second square भी लिख दी? हाँ, तो इसका मतलब है न्यूटन को हम केजी मीटर पर सेकंड स्क्वायर के फॉर्म में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसका मतलब क्या हो गया कि जो केजी मीटर पर सेकंड है देखो वो सब यहाँ आ रहा है। इसका मतलब जो न्यूटन है वो एक कौन सी unit है, डिराइव्ड है, क्योंकि वो इन्हीं से मिलके बनी है, ये फंडामेंटल से मिलके बनी है। आओ एक और करते हैं। I hope आपको याद आ रहा हो कि प्रेशर को हम लोग नापते हैं पास्कल में, है ना भाई, पास्कल में। पास्कल भी एक कौन सी unit है, डिराइव्ड है, क्योंकि वो फंडामेंटल से मिलके बनी है। कैसे मान लें भाई, आओ भाई, क्या आपको याद है प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है? बहुत सारे बच्चों को याद होगा भाई, साथ साथ बोलते हैं। प्रेशर का फॉर्मूला होता है फोर्स अपॉन में एरिया, है ना भाई। अभी आज ही प्रूफ किया हमने कि फोर्स क्या है हमारे पास, फोर्स हमारे पास केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, अभी प्रूफ किया ना। और एरिया क्या होता है, एरिया क्या होता है, एरिया होता है मीटर स्क्वायर। एरिया किसमें नापते हैं, मीटर स्क्वायर में। एक मीटर से एक मीटर अगर मैं कैंसिल कर देता हूं और एक मीटर को ऊपर ले जाता हूं तो मीटर की पावर माइनस वन आ जाएगा, सेकंड की पावर माइनस टू। अब अगर आप इसको ध्यान से देखो तो क्या जो पास्कल है उसको मैंने केजी मीटर और सेकंड में कन्वर्ट कर दिया, इसका मतलब पास्कल भी एक डिराइव्ड unit है क्योंकि वो इन सात फंडामेंटल के फॉर्म में रिप्रेजेंट की जा सकती है। और ऐसी कोई भी और आपके इन सातों के अलावा कोई भी अगर आपके दिमाग में और आ रही है तो वो डिराइव्ड unit ही है, क्योंकि इस पूरे ब्रह्मांड में सिर्फ यही सात है। चलो ब्रह्मांड तो खैर बहुत बड़ा हो गया, अभी तक हमारे फिजिक्स में सात यूनिट्स को हम लोग फंडामेंटल कंसीडर करते हैं। बात समझ में आई? तो दो प्रकार की unit हो जाती हैं, फंडामेंटल और डिराइव्ड unit, ठीक है ना। चलिए अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है हमारे पास जिसको हम लोग बोलते हैं डायमेंशंस। मैं जब भी डायमेंशंस की पढ़ाई कराता हूं एक बात जरूर बोलता हूं, और वो क्या है, थोड़ा ध्यान से सुनना, ठीक है। लेट अस सपोज आपकी शादी होती है, ठीक है ना, सपोज क्या कभी ना कभी तो होनी है, अभी मत मुस्कुराओ, ये गाल लाल हो गए तुम्हारे। आपकी शादी होती है, शादी के बाद बच्चा भी हो जाता है, ये देखो और लाल हो गया। अब बच्चा होने के बाद जब वो एक साल दो साल का होगा तो ऑब्वियस सी बात है आप घर में उसके लिए ए बी सी डी सिखाओगे, किताबें लेके आओगे, क्योंकि जहां तक मैं, मैंने क्योंकि मैं एक शादीशुदा इंसान हूँ, मेरा भी एक बच्चा है, तो मैं जानता हूँ कि स्कूल जाने से पहले ही घर में पढ़ाई बेसिक बेसिक शुरू हो जाती है। अब आप अपने घर में अगर बच्चे को ए बी सी डी सिखा रहे होगे और अगर मान लो वो इतना होशियार है कि वो आपसे पूछ ले कि पापा मम्मी आप मुझे ए बी सी डी क्यों सिखा रहे हो, ये मेरे किस काम आएगी? क्योंकि जब बच्चा ए बी सी डी सीख रहा होता है तो A for apple, B for ball उसको रटवाते हैं, बट उसको कहीं ना कहीं पता नहीं होता कि मैं ये क्यों सीख रहा हूँ। आज तो आपको पता है कि हम क्यों सिखाते हैं, तो आप उसे क्या बोलोगे? तो आप उसे ये बोलोगे, ऑब्वियस सी बात है कि भाई बेटा देख ऐसा है, अभी तो ए बी सी डी सीख रहा है, अगले, अगले साल कह रहा हूँ, आगे जाके तो इनको जोड़ के वर्ड्स बनाएगा और वर्ड्स के बाद सेंटेंस बनाएगा और तू बात कर पाएगा, इंग्लिश पढ़ पाएगा, लिख पाएगा, बोल पाएगा, ये बोलोगे ना। तो बस समझो आज मैं आपको आज ये पूरा चैप्टर वन शॉट में कर रहे हैं, तो शुरू के 10 15 20 मिनट जब मैं आपको डायमेंशंस पढ़ा रहा हूँ तो आपके मन में कहीं ना कहीं एक सवाल चलेगा कि ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, हम ये क्यों पढ़ रहे हैं। लेकिन आगे आने वाले 20-25 मिनट में आप समझ जाओगे कि भाई ये क्या हो रहा है, इतनी अच्छी चीज हमें पहले क्यों नहीं पढ़ाई गई, ये तो बहुत बेहतरीन चीज है। तो ध्यान रखना, शुरू के 10 15 20 मिनट आपको ऐसा लगेगा कि ये मैं क्यों पढ़ रहा हूं। अगर आप ये चैप्टर पहले कहीं पढ़ चुके हो, यहाँ रिवीजन के लिए आए हो, तो आपको पता ही है कि ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। लेकिन अभी के लिए आपको 10-15 मिनट लग, ऐसा लगेगा कि ये क्यों पढ़ रहे हैं, आगे जाके आपको समझ में आएगा। चलो आओ, अब डायमेंशंस क्या है आप पहले समझें। क्या मैंने अभी आपको बताया कि टाइम को हम लोग minute, second, days, hour, month, इन सब यूनिट्स में नाप सकते हैं, बहुत सारी हैं। तो अगर कहीं पे किसी फॉर्मूले में टाइम है तो उस टाइम की कोई भी unit हो सकती है। लेकिन हमने कहा कि अगर मुझे किसी भी फंडामेंटल unit को किसी एक फॉर्म में रिप्रेजेंट करना हो, इररिस्पेक्टिव कि वो सेकंड में है, मिनट में है, डेज में है, आवर में है, तो मैंने उसके लिए बनाए डायमेंशंस। सुनो, यूनिट्स और डायमेंशंस एक ही बात है, बस फर्क क्या है, किसी एक क्वांटिटी की अलग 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 यूनिट्स हो सकती हैं, लेकिन किसी एक क्वांटिटी के डायमेंशंस हमेशा सेम होते हैं। जैसे अगर मैं पीछे आऊं और मैं आपसे पूछूं कि मास की एसआई unit तो किलोग्राम है, लेकिन क्या इसकी और भी यूनिट्स हैं, तो आप बोलोगे हाँ, ग्राम भी है, मिलीग्राम भी है, माइक्रोग्राम भी है, क्विंटल भी है, टन भी है और अपना एएमयू भी है, बहुत सारी। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं डायमेंशंस, तो मास के डायमेंशंस एक ही हैं और वो है कैपिटल एम। चाहे मास ग्राम में हो, किलोग्राम में हो, किसी में भी हो, उसके जो डायमेंशंस रहेंगे वो सेम रहेंगे, सिमिलर रहेंगे, जो कि है कैपिटल एम। टाइम के लिए कैपिटल टी, लेंथ के लिए कैपिटल एल, करंट के लिए कैपिटल ए। वैसे तो हमें इतने की जरूरत पड़ेगी, पूरी इलेवेंथ क्लास हमारी इन्हीं में पूरी हो जाएगी, हमें इनकी जरूरत नहीं पड़ने वाली। बट हाँ, ये बात ध्यान रखो कि डायमेंशंस का मतलब क्या है, symbolic representation of units, irrespective कि उनकी unit क्या है। यानी कि टाइम के लिए हम कैपिटल टी यूज करेंगे, चाहे टाइम मिनट में हो, सेकंड में हो, किसी में भी हो, समझे। तो यूनिट्स अलग-अलग हो सकती हैं किसी भी क्वांटिटी की, लेकिन डायमेंशंस हमेशा सेम रहेंगे। लेकिन इसका करना क्या है, मैंने आपको बताया 20 मिनट आपको कम से कम वेट करना होगा, शायद 10 मिनट आपको वेट करना होगा, तब आप समझ जाओगे। सबसे पहले आओ हम इन सब के डायमेंशंस निकालना शुरू करते हैं। तो स्पीड, वेलोसिटी, जो कि लगभग एक बात है, पहले इसके निकालेंगे, फिर मोमेंटम के निकालेंगे, काइनेटिक एनर्जी के निकालेंगे, एक्सेलरेशन के निकालेंगे, फोर्स के निकालेंगे, और उसके बाद देखते हैं, जज करते हैं कि आपको कहां प्रॉब्लम आ रही है, जहां जो कि नहीं आएगी। धीरे धीरे आओ समझते हैं। सबसे पहले सबसे पहले स्पीड या वेलोसिटी, इसका फॉर्मूला क्या होता है, हमें इनके डायमेंशंस निकालने हैं, ठीक है। तो किसी के भी डायमेंशन निकालने के लिए आपको उसका फॉर्मूला आना चाहिए और फॉर्मूले के बारे में मैं आपसे बात कर चुका हूं, ठीक है ना। तो स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। सही कह रहा हूं? बिल्कुल सही कह रहा हूं। अब मैं यहां पे स्पीड के डायमेंशंस निकालने जा रहा हूं, तो बहुत ध्यान सुनना, ये क्या लिखा है मैंने, स्पीड, लेकिन ये क्या लिखा है, डायमेंशंस ऑफ स्पीड। जब भी किसी के डायमेंशंस लिखोगे तो हमेशा उसको स्क्वायर ब्रैकेट में लिखोगे, ये रूल ध्यान रखना। जब भी किसी के डायमेंशन लिखोगे स्क्वायर ब्रैकेट में, अगर आपने स्क्वायर ब्रैकेट नहीं लगाया तो मार्क्स कट जाएंगे। ये मैंने लिखा है स्पीड, ये मैंने लिखा है डायमेंशंस ऑफ स्पीड। जैसे कि मैथ्स में प्रोबेबिलिटी होता है, ऐसे वाले ब्रैकेट का मतलब शायद प्रोबेबिलिटी होता है ना। चलो ठीक है, तो यहाँ पे मैं डिस्टेंस के क्या लगाऊंगा, डायमेंशंस, और यहाँ पे मैं टाइम के क्या लगाऊंगा, डायमेंशंस, ठीक है। चलो अब डिस्टेंस मतलब कि लंबाई, और लंबाई के लिए हमने क्या यूज किया है, कैपिटल एल। सर ये अगर मीटर में है, सेंटीमीटर में कोई फर्क पड़ता है? कोई फर्क नहीं पड़ता। लेंथ के लिए हम लोग हमेशा क्या यूज करेंगे, कैपिटल एल, और टाइम के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, कैपिटल टी। अभी ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा एल टी की पावर माइनस वन। तो ये तो वैसे हमारा आंसर हो गया, बट लेकिन हमारी फिजिक्स ने हमेशा से बोला है कि जब भी आप किसी के डायमेंशंस निकालोगे तो आपका फर्ज बनता है कि हमेशा आप जो आंसर है वो छोड़ोगे in the form of M L T. एक फॉर्मेट बना हुआ है कि आंसर जो है वो आप छोड़ोगे in the form of M L T, ये एक फॉर्मेट है। लेकिन यहाँ पे एम तो है नहीं, अगर एम नहीं है तो क्या मैं इसे एम की पावर जीरो लिख सकता हूँ? बिकॉज एम की पावर जीरो का मतलब वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, और एल टी माइनस वन। क्या ये आंसर गलत है? नहीं, ये सही है, लेकिन फिर भी एक फॉर्मेट बना रखा है कि आंसर एम एल टी की फॉर्म में छोड़ेंगे, ठीक है। ये पहला हमने किया स्पीड। आओ दूसरा करते हैं मोमेंटम। तो मोमेंटम का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए भाई। मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है भाई? मोमेंटम का फॉर्मूला होता है मास इनटू में वेलोसिटी। अच्छा, आई होप आपको पता हो स्पीड और वेलोसिटी एक ही बात है, बस फर्क ही होता है कि स्पीड में डिस्टेंस अपॉन टाइम आता है और वेलोसिटी में डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम आएगा, लेकिन डायमेंशंस तो सेम ही आएंगे, ठीक है ना। चलो अब, अब यहाँ पे निकालते हैं मोमेंटम के डायमेंशंस। तो ये हो गया डायमेंशंस ऑफ मोमेंटम। अब मास के डायमेंशंस आ जाएंगे यहाँ पे, और साथ ही साथ यहाँ पे हमारे पास वेलोसिटी के डायमेंशंस आ जाएंगे। मास के लिए वी यूज कैपिटल एम और वेलोसिटी के लिए अभी निकाला पीछे क्या, एल टी माइनस वन, ये हमारे पास डायमेंशंस आ गए। अब एम को अगर मैं इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो आ जाएगा M L T minus one, यहाँ तो एम आई गया। तो मोमेंटम के डायमेंशंस क्या हो गए हमारे पास, M L T minus one, ठीक है जी, डन है जी। चलो आओ जी, अब बात करते हैं काइनेटिक एनर्जी। थोड़ा ध्यान से सुनना काइनेटिक एनर्जी के बारे में। नाइन्थ क्लास में पढ़ा था काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर। यहाँ पे हाफ तो हाफ होता है, एम का मतलब होता है मास ऑफ द बॉडी और वी होता है वेलोसिटी, और उसका हमें स्क्वायर करना है, ठीक है जी। चलो आओ, अब हम यहाँ पे करने जा रहे हैं काइनेटिक एनर्जी के डायमेंशंस। क्या हाफ के कोई डायमेंशंस होंगे? टाइम स्टैम्प, टाइम हो रहा है सत्रह मिनट कुछ सेकंड, जल्दी से टाइम स्टैम्प पे मुझे बताओ क्या हाफ के कोई डायमेंशंस होंगे? यस और नो टाइप करो जल्दी से, जल्दी से यस और नो टाइप करके बताओ क्या हाफ के कोई डायमेंशंस होंगे। हम्म, ठीक है, कर दिया। हाँ, तो आंसर है हाफ के कोई डायमेंशन नहीं होंगे क्योंकि वो एक कांस्टेंट है, जिसकी कोई unit नहीं होगी उसके कोई डायमेंशंस भी नहीं होंगे। ध्यान रखना, चाहे मैं यहाँ पे कहीं पे लिख देता हूं, अगर कोई यूनिटलेस चीज है तो वो डायमेंशनलेस भी होगी। यूनिटलेस कोई अगर क्वांटिटी है तो वो डायमेंशनलेस भी होगी, अगर उसकी कोई unit नहीं है तो उसके कोई डायमेंशन भी नहीं होंगे। ऑब्वियस सी बात है, डायमेंशन तब होंगे ना जब उसकी कोई unit होगी, ठीक है ना। तो हाफ की तो कोई unit नहीं होती तो हाफ को हटा देते हैं। अब बचा क्या, मास। अब मास के लिए डायमेंशन आएंगे और यहाँ पे वेलोसिटी का स्क्वायर के डायमेंशन आ जाएंगे। मास के लिए हम लोग कैपिटल एम यूज करते हैं, वेलोसिटी के लिए आज ही हमारे पास आया एल टी माइनस वन। धीरे धीरे अपने आप ही याद भी होते चले जाएंगे, आपको करने नहीं है, करने नहीं है स्पेशली बैठ के, अपने आप याद होते चले जाएंगे। और हमें इसका यहाँ पे क्या भी लगाना है भाई, स्क्वायर भी लगाना है, ठीक है जी। चलो आओ, तो यहाँ पे आ गया हमारे पास एम, यहाँ पे आ गए एल की पावर टू, टी की पावर माइनस टू। तो ये मेरे पास किसके डायमेंशंस आ गए, काइनेटिक एनर्जी के, ठीक है। अब बड़ी एक फैक्ट वाली बात बता दूं, दुनिया में जितनी भी एनर्जी हैं सब की सब की जो डायमेंशंस हैं वो सेम रहेंगी। आगे जाके आप सीखोगे, बट ये फैक्ट है जो कि आपको बहुत हेल्प करेगा, तो लिखना मेरा फर्ज है। ये फैक्ट है जो कि आगे जाके आपको हेल्प करने वाला है, और वो क्या फैक्ट है कि एवरी टाइप ऑफ एनर्जी, हर एक प्रकार की energy, every type of energy is having same same dimensions, यानी हर प्रकार की एनर्जी के डायमेंशन सेम होंगे, जो कि क्या होंगे, M L two T minus two. मान लो कहीं पे लिखा आ जाए पोटेंशियल एनर्जी एमसीक्यू में, ऑब्वियस बात है निकालना तो हमें पड़ेगा ही, अगर वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है वो भी निकाल के देखेंगे आगे, लेकिन अगर मान लो एमसीक्यू में आता है तो आपको पता होना चाहिए किसी भी चीज के पीछे अगर एनर्जी लिखा हुआ है तो आपको समझ जाना है कि उसके dimensions M L two T minus two होंगे, चाहे वो काइनेटिक एनर्जी हो, पोटेंशियल एनर्जी हो, हीट एनर्जी हो, लाइट एनर्जी हो, साउंड एनर्जी हो, मैकेनिकल एनर्जी हो, मस्कुलर, कोई भी एनर्जी हो, सारी एनर्जीज के डायमेंशन सेम होते हैं। और I hope आपको पता हो कि हम लोगों ने नाइन्थ में पढ़ा था कि एनर्जी और वर्क दोनों एक ही बात होती हैं, तो कहीं पे अगर वर्क लिखा हुआ है तो वर्क के डायमेंशन भी सेम ही होंगे। ऑल्दो आगे जाके प्रूव भी करेंगे, लेकिन ये पॉइंट अभी जानना बहुत जरूरी है। कोई भी प्रकार की एनर्जी हो, कोई भी प्रकार का वर्क हो, सबके dimensions M L two T minus two ही होते हैं। अरे भाई बहुत ही बढ़िया, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और वो है हमारे पास एक्सेलरेशन। अब एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम। नाइन्थ क्लास में पढ़ा था, चेंज इन वेलोसिटी अपॉन में टाइम। अब अगर मैं एक्सेलरेशन के डायमेंशंस यहां से निकालने जाऊं, एक्सेलरेशन के डायमेंशन अगर मैं यहां से निकालने जाऊं तो चेंज इन वेलोसिटी का मतलब unit वाइज तो वेलोसिटी ही होगा, तो वेलोसिटी के आ जाएंगे एल टी माइनस वन, है ना, अब तक तो याद हो गया होगा। और टाइम के लिए हम लोग यूज करते हैं टी, अभी ऊपर चला जाएगा तो क्या आ जाएगा एल टी माइनस टू, क्या आ जाएगा एल टी माइनस टू। अब यहाँ पे क्या नहीं है, हाँ सही पकड़े हैं, यहाँ पे मास नहीं है। अब अगर मास नहीं है तो मुझे इसको तो मास के टर्म में लिखना होगा, तो मैं कैसे लिखूंगा भाई, m की पावर जीरो आ जाएगा, एल टी माइनस टू आ जाएगा, m की पावर जीरो आ जाएगा, एल टी माइनस टू आ जाएगा, सिंपल है। एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसके डायमेंशन भी याद ही कर लो, हो ही जाएंगे एल टी माइनस टू, ठीक है ना। चलो आओ बात करते हैं फोर्स की, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। फोर्स का फॉर्मूला आज ही पढ़ा हमने, मास इनटू में एक्सेलरेशन होता है। फोर्स का फॉर्मूला मास इनटू में एक्सेलरेशन होता है। अब अगर मुझे फोर्स के डायमेंशंस निकालने हैं, तो मास के डायमेंशन आ जाएंगे यहाँ पे जो कि कैपिटल एम है, चाहे एक स्टेप और लिख दो कि पहले मास के लिख रहा हूँ, और एक्सेलरेशन के भी अभी आपने किए एल टी माइनस टू, तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या आ जाएगा M L T minus two. चलो अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। सवाल ये है कि क्या ऐसा हो सकता है कि दो, जैसे अभी हमने लिखा कि पीछे जितनी भी प्रकार की एनर्जी होंगी सबके डायमेंशन सेम होंगे, ठीक है, ये पॉइंट आप समझ गए, बट क्या ऐसा हो सकता है कि दो बहुत अलग अलग क्वांटिटीज हैं लेकिन उनके डायमेंशन सेम हैं? क्या ऐसा हो सकता है कि बहुत अलग अलग प्रकार की क्वांटिटीज हैं लेकिन उनके डायमेंशन जो हैं वो सेम हैं? तो आंसर है ऐसा बिल्कुल हो सकता है। आओ मैं आपको समझाता हूं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको एक क्वांटिटी और करवाऊं, लेट से इधर, और वो है टॉर्क। आप टॉर्क को नहीं जानते होगे अभी, आप इसके बारे में भी फिलहाल कुछ नहीं जानते, आप इसको आगे जाके जानोगे in chapter system of particles and rotational motion, इसको जानोगे आप। लेकिन अभी के लिए आप अगर थोड़ा ध्यान दो, पहली बात तो टॉर्क को आप नहीं जानते, लेकिन टॉर्क का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू में परपेंडिकुलर डिस्टेंस, या अभी के लिए आप डिस्टेंस भी कह लो, ठीक है। चलो आपके लिए आसान करते हैं अभी, क्योंकि अभी आपको टॉर्क का मतलब नहीं जानना है, सिर्फ डायमेंशंस निकालने हैं। तो आ जाएगा टॉर्क का फोर्स इनटू में डिस्टेंस। इतना समझ में आया? अब अगर मैं यहाँ पे टॉर्क के डायमेंशंस निकालता हूं, ठीक है जी, तो फोर्स के डायमेंशन हमारे पास आ चुके हैं M L T minus two, M L T minus two, और डिस्प्लेसमेंट एक लंबाई है एक प्रकार से, तो इसके डायमेंशन एल आ जाएंगे। तो कुल मिला के हमारे पास आ जाएगा M L two T minus two. अब अगर आप ध्यान दो तो इसके डायमेंशंस तो एनर्जी के डायमेंशंस के बराबर आए हैं, बट ये कोई एनर्जी नहीं होती है, ना ही इसका एनर्जी से दूर दूर तक कोई लेना देना है। टॉर्क एक बहुत अलग चीज है, आगे जाके पढ़ेंगे। एनर्जी एक बहुत अलग चीज है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि दो अलग अलग चीजों के डायमेंशंस जो हैं वो सेम आ जाए, तो ये बात ध्यान रखना, ठीक है जी। चलो आओ अब आगे बढ़ते हैं, आखिरी करते हैं ये, उसके बाद जितने देखो इसके जितने मर्जी एग्जांपल कर लो उतने कम है, बट क्योंकि ये वन शॉट है तो हम इसके रिवीजन के फॉर्म में कर रहे हैं। ऑल्दो क्लासेस में, पेड बैचेस में इसके हम दो दो दिन सिर्फ डायमेंशन ही निकालते रहते हैं, बिकॉज जितने ज्यादा निकालें उतनी ज्यादा प्रैक्टिस होगी, ठीक है ना। अब अगर मैं बात करूं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की, तो टेंथ क्लास में आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला पढ़ के आए हुए हो। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फॉर्मूला होता था speed of light in first medium upon में speed of light in second medium, है ना। तो यहां से अगर मैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के डायमेंशंस को कैलकुलेट करता हूं तो ऊपर किसके डायमेंशन आ जाएंगे, वेलोसिटी के, जो कि एल टी माइनस वन होंगे, और नीचे भी क्या आ जाएंगे, वेलोसिटी, जो कि एल टी माइनस वन है। क्या अब ऊपर भी वेलोसिटी है नीचे भी वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी से वेलोसिटी के डायमेंशंस कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पे कोई डायमेंशन नहीं आएंगे। अगर कोई डायमेंशन नहीं आएंगे तो सबकी पावर जीरो, यानी M zero L zero T zero. ध्यान रखना, कई किताबें कई रिप्रेजेंटेशन इसको ऐसे खाली ब्रैकेट से भी लिखती हैं, कहीं पे अगर खाली ब्रैकेट लिखा हुआ है तो भी आप समझ जाना उसके कोई डायमेंशन नहीं है, M zero L zero T zero है, या ऐसे तो लिखा ही होगा। तो क्या मैं इसका मतलब ये कह सकता हूं कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, बिल्कुल कह सकते हैं, यानी क्योंकि हम सबको पता है टेंथ क्लास इसकी कोई unit भी नहीं थी, unit भी नहीं होगी तो डायमेंशंस भी नहीं होंगे। अच्छा, एक बात क्लियर कर दूं, आगे जाके पढ़ोगे कि एंगल ऐसी एक unit है, ऐसी एक क्वांटिटी है जिसकी unit तो होती है रेडियन, लेकिन उसके कोई डायमेंशंस नहीं होते, ठीक है। तो धीरे धीरे एक ही दिन सब पढ़ लेंगे ना तो दिमाग घूम जाएगा आपका। चलो, तो ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आ गया। तो यहाँ पे हमने निकाले हैं डायमेंशंस। अब आप सोच रहे होगे कि हमने जो ये डायमेंशंस निकाले हैं इसका हमारे को क्या काम। मैंने क्या कहा था आपको कि 10-15 मिनट आपको रुकना है, धीरे धीरे आप समझते चले। जैसे कि अभी आप समझोगे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, इसके एक दो एग्जांपल करेंगे, फिर आप देखो क्या हेडिंग आ रही है। हेडिंग आ रही है हमारे पास एप्लीकेशंस ऑफ डायमेंशंस। अब एप्लीकेशंस ऑफ डायमेंशन में हम डायमेंशन को यूज करना सीखेंगे। सुनो, एक चैप्टर आया था टेंथ क्लास की मैथ्स में, जहां तक मैं सही कह रहा हूं, ट्रिग्नोमेट्री। तो जब आप ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे थे तो हो सकता है होशियार बच्चों के दिमाग में एक सवाल आया हो कि यार ये हम क्यों पढ़ रहे हैं साइन थीटा कॉस थीटा, इसको पढ़ के हमें मिलेगा क्या? ईमानदारी से बताओ, अगर आपके मन में सवाल आया था तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, आया ही होगा। लेकिन जहां तक मुझे याद है शायद अगला ही चैप्टर है एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगो, या एक दो चैप्टर छोड़ के होगा। फिर जब एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगो चैप्टर आपने पढ़ा तो आप समझे कि अरे यार हम ट्रिग्नोमेट्री से पेड़ की लंबाई भी निकाल सकते हैं, हम ट्रिग्नोमेट्री से शेडो की दूरी भी निकाल सकते हैं, हम ट्रिग्नोमेट्री से लाइट हाउस का डिस्टेंस भी निकाल सकते हैं। तो ये सारी, और ये तो बहुत छोटा सा चैप्टर है, ट्रिग्नोमेट्री की क्या-क्या हमारे जीवन में इस्तेमाल है इसका आपको अंदाजा भी नहीं है। मतलब सिविल इंजीनियर्स की लाइफ में, वैसे तो सारे इंजीनियर्स की, बट सिविल इंजीनियर्स की लाइफ में ट्रिग्नोमेट्री इतनी इंपॉर्टेंट है कि आपको अंदाजा भी नहीं है। तो पॉइंट समझो, जब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ रहे थे मन में डाउट था, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिगो पढ़ी समझ में आ गया। तो जैसे एप्लीकेशंस ऑफ डायमेंशन पे आएंगे आपको समझ में आएगा, और धीरे धीरे तो आपको यही समझ में आ जाएगा अभी कि यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी से समझ जाओगे आप कि डायमेंशंस के हमारे क्या यूज है। चलो आप सबसे पहले आ, आगे बढ़ने से पहले आप मुझे क्वेश्चन का आंसर मन में देना, क्योंकि मैं बहुत सारे सवाल पूछ रहा हूँ, इसके मन में आंसर देते रहना, ठीक है। चलो, टेन मीटर प्लस फाइव मीटर कितना होता है? आई होप आप लिख रहे हो, मतलब बोल रहे हो मन में फिफ्टीन मीटर, ठीक है। Two metre minus zero point five metre कितना होता है? तो आंसर है वन पॉइंट फाइव मीटर होता है, ठीक है। Twenty second minus five second कितना होता है? तो आंसर है फिफ्टीन सेकेंड होता है, सही है, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपको बोलूं कि फाइव के जी या सॉरी टेन के जी, टेन के जी माइनस टू सेकेंड अगर करो तो क्या बोलोगे आप? अगर मैं आपको बोलूं कि टेन के जी माइनस टू सेकेंड क्या होगा, तो आंसर है शायद आप इसका आंसर नहीं सोच पा रहे हो, या आपने बोला हो मन में कि ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। या अगर मैं आपसे पूछूं कि भैया फिफ्टीन मीटर माइनस टू आवर्स क्या होता है, तो अगेन हो सकता है आप इसका आंसर ना सोच पा रहे हो। या फिर अगर मैं आपको बोलूं कि टू सेकेंड प्लस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस क्या होता है? तो अगेन हो सकता है आप इसका आंसर भी ना सोच पा रहे हो, क्योंकि यहाँ पे आपने आंसर दे दिया क्योंकि सेम unit थी, यहाँ पे भी दे दिया क्योंकि सेम unit थी, यहाँ पे भी दे दिया क्योंकि सेम unit थी, क्योंकि आज तक हम सेम यूनिट्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट करते आए हैं और आज तक क्या सेम यूनिट्स ही हमेशा ऐड या सब्ट्रैक्ट होती हैं। हम अलग अलग यूनिट्स को ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। I hope ये बात आप जानते हैं। तो यहाँ पे ही लागू होता है प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। अब आप मुझे बताओ कि अगर मैंने एक unit लिखी x प्लस वाई, क्या x प्लस वाई अगर मैंने कहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब यह है कि x और y आपस में ऐड हो सकते हैं? मतलब पहली बात तो ये तो गलत ही हो गया ना, ये तो गलत हो गए। अब अगर मैंने कहीं पे लिखा है x प्लस वाई, तो क्या ये कहना सही होगा कि x प्लस वाई अगर आपस में ऐड हो रहे हैं तो इन दोनों की जो unit होगी वो सेम होगी, और अगर इनकी unit सेम होगी तो इनके डायमेंशंस भी सेम होंगे। ठीक है, मान लो मैंने कहीं पे लिखा है a इंटू में b प्लस एक्स स्क्वायर। अब a इंटू बी एक अलग टर्म है, है ना, a और b मल्टीप्लाई करके एक आ चुका है। तो क्या ऐसा कहते हो अगर मैं इन दोनों को प्लस कर रहा हूं तो इसकी जो unit होगी वो इसकी unit के बराबर होगी, बिकॉज प्लस या माइनस वही हो सकते हैं जिनकी unit सेम हो, और अगर unit सेम होगी तो ऑब्वियसली बात है उनके डायमेंशंस भी क्या होंगे, सेम होंगे। तो क्या प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के अकॉर्डिंग, पहली बात तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या कहता है ये आपको समझना होगा, लेकिन उससे पहले आप ये समझ चुके हो कि अगर मैं दो चीजों को आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट कर रहा हूं, इसका मतलब है कि उनकी सेम unit और सेम डायमेंशंस होंगे, और यही कहता है प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। तो according to principle of homogeneity in an equation each term, term क्या होती है भाई? टर्म वो होती है जिसको हम आपस में ऐड, सब्ट्रैक्ट या इक्वेट कर रहे होते हैं। Each term must have same unit and obviously बात है डायमेंशंस। यानी अगर एक unit, अगर एक इक्वेशन है और उसमें कुछ टर्म्स हैं, टर्म्स का मतलब क्या होता है, जो ऐड, सब्ट्रैक्ट या इक्वेट हो रही हो, तो उन सबके डायमेंशंस आपस में बराबर होंगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लो मेरे पास एक इक्वेशन है x plus y t is equal to मान लो a इंटू में b, तो यहाँ पे कितने टर्म्स हैं मुझे बताओ। तो आंसर कई बच्चे सोच रहे होंगे one two three four five terms हैं। नहीं नहीं नहीं, वेरिएबल्स फाइव है, टर्म यहाँ पे सिर्फ तीन टर्म्स हैं। x एक टर्म है, y इंटू टी मल्टीप्लाई करके एक टर्म है और a भी एक टर्म है। तो अगर ऐसा है तो क्या x और y t जो एक unit है, एक क्वांटिटी है, एक टर्म है, इनके आपस में unit सेम होने चाहिए बिकॉज इनको हम ऐड कर पा रहे हैं। तो क्या ऐसा कहना ठीक होगा कि जो x के डायमेंशंस होंगे क्या वो yt के डायमेंशंस के बराबर होंगे? मैं यहाँ पे इनकी वैल्यू की बात नहीं कर रहा, हो सकता है इसकी वैल्यू 10 हो, हो सकता है इसकी वैल्यू 20 हो। मैंने ये नहीं बोला इनकी वैल्यू बराबर है, मैंने बोला इनके डायमेंशंस बराबर है, इनकी unit बराबर है। समझना, मैंने ये नहीं बोला है कि x जो है वो yt के बराबर है, ये तो गलत है, x yt के बराबर नहीं है, x yt से कोई भी वैल्यू रख सकता है, लेकिन यहाँ वैल्यू की बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है unit की, यहाँ बात हो रही है डायमेंशंस की। तो क्या x के डायमेंशन yt के डायमेंशंस के बराबर होंगे? तो आंसर है यस, बराबर होंगे, क्योंकि बीच में प्लस है। और अगर yt बराबर है AB के या yt की yt को हम AB के इक्वेट कर रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है, अभी मैंने क्या बोला था, 10 मीटर प्लस 5 मीटर इज इक्वल टू 15 मीटर, तो आया तो मीटर ही ना, यानी कि AB के डायमेंशंस भी आपस में बराबर होंगे। तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के हिसाब से अगर हमारे पास कोई इक्वेशन है तो उस इक्वेशन में जितनी भी टर्म्स हैं उन सब के डायमेंशंस और यूनिट्स आपस में बराबर होंगी। एक और एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे लूं, इसके ऊपर क्वेश्चन भी करेंगे अभी, बट मान लो x divided by y plus में आ गया है हमारे पास under root c is equal to आ चुका है मान लो टी स्क्वायर इंटू में z या x। अब ये जो इक्वेशन है इसमें अगेन कितनी टर्म्स हैं, तीन टर्म्स हैं। तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के हिसाब से x डिवाइडेड बाय y जो कि एक टर्म है, इसके जो भी डायमेंशंस आएंगे वो बराबर होने चाहिए अंडर रूट सी के डायमेंशन के, क्योंकि ये दोनों आपस में ऐड हो रहे हैं। और अगेन ये बराबर होने चाहिए टी स्क्वायर एक्स के डायमेंशंस के, क्योंकि वो एक टर्म है। तो समझे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या कहता है? ये कहता है कि भैया एक इक्वेशन में जितने भी टर्म हैं सबके डायमेंशन आपस में क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, और उनकी unit भी बराबर होनी चाहिए। अब इसका करेंगे क्या, इससे हमें हासिल क्या होगा? तो इस प्रिंसिपल से हम किसी भी अननोन चीज के डायमेंशंस जो हैं वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दो क्वेश्चन करवा रहा हूं जिसमें आपको प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी और डायमेंशंस दोनों का इस्तेमाल समझ में आएगा, जहां पे आप किसी भी अननोन चीज के डायमेंशंस कैलकुलेट कर पाओगे, और अगर डायमेंशंस कैलकुलेट कर पाओगे तो कहीं ना कहीं unit भी कैलकुलेट हो जाएगी। जैसे मान लो किसी के डायमेंशंस एल टी माइनस वन आए, है ना, तो फिर उसकी एसआई unit क्या हो सकती है, एल मतलब है मीटर और टाइम मतलब है सेकंड, तो क्या हो जाएगा मीटर पर सेकंड। तो ये भी ध्यान रखना, अगर आपको किसी के डायमेंशंस पता है तो उससे unit भी आ जाएगी। ठीक है, चलो आओ दो क्वेश्चन करते हैं। अ, पहला क्वेश्चन आया, क्वेश्चन सेम ही है दोनों, कैलकुलेट डायमेंशंस ऑफ एक्स। आपको एक्स के क्या निकालने हैं, डायमेंशन निकालने हैं। इक्वेशन क्या है देखो, स्पीड इनटू में टाइम प्लस में x is equal to speed into में टाइम प्लस में x is equal to, मान लो यहाँ पे हमें दे रखा है, हम्म, एरिया अपॉन में लेंथ, ठीक है। अब ये एक इक्वेशन है। अब इस इक्वेशन में आपको x के क्या निकालने हैं, डायमेंशंस निकालने हैं, ठीक है। अब x के डायमेंशंस हम लोग कैसे निकालेंगे, तो ध्यान से सुनो भाई, आंसर करने जा रहे हैं। According to principle of homogeneity, principle of homogeneity के हिसाब से यहाँ पे पहली बात तो कितनी टर्म्स हैं, तीन, और तीनों टर्म्स के डायमेंशन बराबर होंगे, यानी कि x के डायमेंशन इसके बराबर भी होंगे और x के डायमेंशन इसके बराबर भी होंगे। अब आप चाहे किसी से भी लिख लो, आपकी चॉइस है, मैं इससे कर लेता हूं। तो क्या इसका मतलब ये है कि स्पीड इनटू में जो टाइम है इसके जो भी डायमेंशंस आएंगे वो x के डायमेंशन के बराबर होंगे, सही कह रहा हूँ, ठीक है। अब स्पीड के डायमेंशन हमने आज ही किए, एल टी माइनस वन धीरे धीरे याद हो जाएंगे, और टाइम के लिए तो ऑब्वियसली बात है टी होगा, तो यहाँ पे मेरे पास x आ जाएगा। क्या टी से टी कैंसिल हो गया बिकॉज ये माइनस वन है, तो यहाँ से मेरे पास x के जो डायमेंशन आ गए वो सिर्फ एल आ गए। अब अकेला एल लिखते नहीं है तो कैसे लिख देंगे इसको, M zero L T zero. अब कभी कभार सवाल में ये भी पूछते हैं कि x के डायमेंशन निकालो और बताओ वो कौन है, वो क्या है। तो हमारे पास यहाँ पे x के डायमेंशन क्या आए हैं, तो हमारे पास यहाँ पे x के डायमेंशन आए हैं L, और L का मतलब वो एक लेंथ है। तो देखो हमने प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी और डायमेंशंस की मदद से ये आइडेंटिफाई कर लिया कि x क्या है, इसके डायमेंशन L आए हैं तो इसका मतलब ये एक लंबाई है, ये एक लेंथ है, समझे क्या। चलो आओ एक और सवाल करते हैं, मैं आपको समझाता हूँ। एक और सवाल का वेट करेंगे तो आपको और समझ में आएगा। मान लो यहाँ पे हमारे पास है फोर्स इनटू में डिस्टेंस प्लस में x is equal to हमारे पास यहाँ पे आ गया है, मान लो m इंटू में एक्सेलरेशन इंटू में हाइट, ठीक है, ये आ गया। अब आपको यहाँ पे x के क्या निकालने हैं, डायमेंशंस की x है क्या, मतलब डायमेंशन निकालने हैं और आइडेंटिफाई भी जरूर कर लेंगे कि x क्या है। तो अगेन यहाँ पे अगर मैं बात करूं according to principle of homogeneity, principle of homogeneity के हिसाब से इसके और इसके और इसके डायमेंशंस आपस में बराबर होने चाहिए। तो यहाँ पे फोर्स इनटू में डिस्टेंस के डायमेंशंस, होशियार बच्चा तो वैसे जानता ही है कि फोर्स इनटू में डिस्टेंस जो है वो वर्क ही होता है, तो कहीं ना कहीं एक्स के डायमेंशन वर्क के बराबर ही आएंगे, बट ठीक है एक, एक फॉर्मेट फॉलो करते हैं। मैं चाहूँ तो इससे भी कर सकता था लेकिन मैंने इसको चुना, आप उससे भी चेक कर सकोगे सेम ही आएगा, ठीक है। अब फोर्स के डायमेंशन हमने आज निकाले M L T minus two, और डिस्टेंस के लिए क्या होता है, एल, डिस्टेंस है एक लंबाई, लंबाई के लिए एल लेंगे, तो यहाँ पे हमारे पास एक्स के डायमेंशन आ जाएंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे हमारे पास एक्स के जो डायमेंशन आ जाएंगे वो क्या आ जाएंगे, M L two T minus two. अब देखो अगर तो क्या x के डायमेंशन एनर्जी या वर्क के डायमेंशन के बराबर आए? यस, इसका मतलब ये एक प्रकार से वर्क और एनर्जी है। तो यानी कि प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी की मदद से हम किसी भी अननोन चीज, अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमारे पास एक चीज नोन थी, हम उसके डायमेंशन निकाल रहे थे, लेकिन यहाँ पे हमें कुछ नहीं पता है कि x कौन है, कुछ नहीं पता है कि x कौन है, और हम उसके डायमेंशन निकाल रहे हैं।
ठीक है, तो अननोन चीज के भी डायमेंशन निकाल सकते हैं, और डायमेंशन निकालने के बाद अगर वो कोई नोन डायमेंशन आते हैं, जैसे मान लो, मान लो कि आप एक्स के डायमेंशन निकालते हैं और वो डायमेंशन आ जाते हैं आपके पास एम की पावर थ्री, एल की पावर हाफ और टी की पावर माइनस फोर। मान लो कभी कभार ऐसे क्वेश्चन भी होंगे जहाँ पे बहुत ऊबड़ खाबड़ डायमेंशन आएंगे, जैसे कि ऐसे आगे, तो उस केस में आप एक्स के डायमेंशन तो निकाल पाओगे लेकिन ये नहीं आइडेंटिफाई कर पाओगे कि वो क्या है, और ना ही आपसे पूछा होगा, बिकॉज जहां तक मैंने अपने फिजिक्स की पढ़ाई की है शायद इस ये डायमेंशन तो किसी के भी नहीं होते हैं। तो कभी कभार आपको बोला होगा कि डायमेंशन निकालो और उसके बाद बताओ वो क्या है, तो फिर वो ऐसे वाले क्वेश्चन होंगे। लेकिन कभी कभार सिर्फ डायमेंशन निकालने को बोले होंगे और उस केस में सवाल कैसे मर्जी उबड़ खाबड़ जो है वो आ सकते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो ये हुआ हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, जिससे आप किसी भी अननोन चीज के डायमेंशंस कैलकुलेट कर सकते हो। डन है। अब यहां पे हमारे पास आता है एप्लीकेशंस ऑफ डायमेंशन, यानी डायमेंशंस की मदद से हम कैसे किसी भी अननोन चीज के जो हमें पता ही नहीं है वो तो हमने डायमेंशन निकाल लिए, लेकिन सॉरी एप्लीकेशन में हम लोग क्या करेंगे, हमारे पास तीन खतरनाक एप्लीकेशन होंगी जिसमें हम डायमेंशंस का यूज करके ये देखेंगे कि सबसे पहले देखेंगे कि भैया कोई भी इक्वेशन करेक्ट है या नहीं है। सेकंड एप्लीकेशन आएगी हम सिस्टम ऑफ यूनिट्स को कन्वर्ट करेंगे, और थर्ड आएगी हम फॉर्मूला डिराइव करेंगे। ठीक है, उसके बाद सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ेंगे, राउंडिंग ऑफ पढ़ेंगे, कुछ रूल पढ़ेंगे, चैप्टर खत्म हो जाएगा। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि सबसे पहले आपको जितना भी पढ़ाया गया है एक बार रिवाइज कर लो, क्योंकि खासकर डायमेंशन सबको एक एक बार हाथ से निकाल लो, वीडियो चाहे पॉज कर लो, कोई जल्दबाजी नहीं है, ताकि हम आगे जाके जो हम करने वाले हैं, यानी कि जो हम एप्लीकेशन करने वाले हैं, ये वाली एप्लीकेशन वो आपको समझ में आए और यहां से आपको उन क्वेश्चन के आंसर मिलना शुरू हो जाएंगे कि हम डायमेंशंस क्यों पढ़ रहे हैं। ठीक है भाई, तो आई होप आपने जो पिछला है वो एक बार ही रिवाइज कर लिया होगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एप्लीकेशंस के बारे में। तो मैंने आपको बताया कि डायमेंशनल एनालिसिस या जो भी हमने डायमेंशंस निकालना सीखे, इसमें हमें कुल मिला के तीन एप्लीकेशंस को पढ़ना है, जिसमें पहली एप्लीकेशन आती है to check if equation is dimensionally correct और नॉट, है ना। इसका मतलब क्या है, हमें एक इक्वेशन दे रखी होगी और हमें चेक करना होगा कि वो डायमेंशनली करेक्ट है कि नहीं है। एक, एक दो क्वेश्चन करते हैं, फिर ये बात करेंगे कि डायमेंशनली करेक्ट और, अ, रियल लाइफ में करेक्ट होने में कुछ फर्क है या नहीं है। ठीक है ना। जैसे कि सबसे पहले क्वेश्चन से ही शुरुआत करते हैं इसमें, है ना। तो पहले क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन आ रहा है, आपको चेक करना है। लेट अस सपोज कि एक बहुत आसान सी इक्वेशन से शुरू करते हैं कि half M V square is equal to M G H, है ना। जो होशियार है उसको पता होगा शायद कि हाफ एम वी स्क्वायर जो है वो काइनेटिक एनर्जी है और एम जी एच जो है वो पोटेंशियल एनर्जी है।
हमें ये चेक करना है कि ये इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है या नहीं है। अब इसका मतलब क्या ये एक्चुअली करेक्ट होगी कि नहीं, इसके ऊपर बात करेंगे। तो कैसे इसको चेक करेंगे, फॉर्मेट को समझो। हम डायमेंशनल एनालिसिस की मदद से इक्वेशन को चेक कैसे करेंगे। सबसे पहले आप क्या करोगे, एलएचएस के डायमेंशंस लिखोगे, मतलब उन्हें सॉल्व करके लिखोगे। फिर आप आरएचएस के करोगे। अगर वो दोनों डायमेंशंस आपस में बराबर आ जाते हैं तो हम कहेंगे इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है। अगर नहीं आते हैं तो हम कहेंगे कि वो, वो डायमेंशनली इनकरेक्ट है। आओ पहले करते हैं। तो सबसे पहले आपको लिखना है कि आपका एलएचएस है क्या। तो हमारा एलएचएस है हाफ एम वी स्क्वायर। फिर हम लोग क्या करेंगे, एलएचएस के डायमेंशंस निकालेंगे। तो इसे मैं कैसे पढ़ूंगा, डायमेंशंस ऑफ एलएचएस, जो कि मेरे पास है हाफ के डायमेंशन होते नहीं है, मास के लिए एम आ गया और अभी हमने किया ही था वेलोसिटी के लिए एल टी माइनस वन आ गया, उसका स्क्वायर आ गया। तो सॉल्व करने पे हमारे पास M L two T minus two आ जाएगा, है ना। आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि अगर हमें काइनेटिक एनर्जी के डायमेंशंस पहले से ही पता है तो क्या हम सीधा लिख सकते हैं? तो मैं कहूँगा कि अगर एमसीक्यू है तो ठीक है, लेकिन अगर सब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो सीधा लिखने के बजाय एक आध स्टेप ही बढ़ेगा, बढ़ा लेना बेहतर रहेगा, ठीक है ना। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आर एच एस की, तो आर एच एस मेरे पास है एम जी एच। अब मैं करने जा रहा हूँ आर एच एस के डायमेंशंस। तो मास के लिए मैं क्या यूज करूंगा, कैपिटल एम। अब जी जिसको ना पता हो, जी का मतलब होता है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी एक प्रकार का एक्सेलरेशन ही होता है। अब ये चाहे ग्रेविटी की वजह से हो चाहे ना हो, unit और डायमेंशन तो सेम ही रहेंगे, जो कि आज हमने निकाले भी थे एल टी माइनस टू। मैं अलग अलग लिख देता हूं ताकि आपको समझ में आए। एम के लिए अलग हो गया, एल टी माइनस टू के लिए अलग हो गया। अब एच यानी कि हाइट है, हाइट के लिए हम लोग लंबाई, लंबाई मतलब कि लेंथ, लेंथ मतलब कि हो गया एल। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करने पे हमारे पास आ जाएगा M L two T minus two. अब क्या एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशंस बराबर आए हैं? तो भाई as dimensions of L H S बराबर आ गए हैं डायमेंशंस ऑफ आर एच एस के, so equation is dimensionally correct. Equation जो है वो डायमेंशनली करेक्ट आई है, यानी डायमेंशनली तो ये करेक्ट है, बट आप मुझे चलो कमेंट सेक्शन में बताओ टाइम स्टैम्प के साथ, ये डायमेंशनली तो करेक्ट आई है, बट क्या ये इक्वेशन एक्चुअली में करेक्ट होती है? तो आंसर है नो, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर नहीं होती है। कभी एक आध स्पेशल केस में हो सकती है, बट क्या काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होती है? आंसर है नो। इसका मतलब ये है कि अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट आ रही है तो वो हम रियल लाइफ में करेक्ट हो जरूरी नहीं है, बट ध्यान रखना इसका उल्टा हमेशा पॉसिबल होगा। अगर कोई इक्वेशन रियल लाइफ में करेक्ट है तो वो डायमेंशनली भी करेक्ट होगी। जैसे कि नाइन्थ क्लास में अगर आपको याद हो तो आपने v is equal to U plus A T या s is equal to U T plus half A T square, ये सारे फॉर्मूले किए हुए हैं, इक्वेशन भी की हुए हैं। तो आपको पता ही है इक्वेशन रियल लाइफ में करेक्ट है, एग्जिस्ट करती हैं, तो ये डायमेंशनली भी करेक्ट आएंगी। मैं अभी इनमें से एक आध एग्जांपल आपको करा दूंगा। लेकिन अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली क्या है करेक्ट, तो जरूरी नहीं है कि वो रियल लाइफ में भी क्या हो, करेक्ट हो। ये बात समझना, ठीक है ना। तो आप सोच रहे होगे फिर इसका फायदा क्या, तो इसका फायदा ये है कि अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली इनकरेक्ट आती है वहां पे फायदा है। अगर कोई इक्वेशन डायमेंशनली इनकरेक्ट आए, अगर एलएचएस और आरएचएस के डायमेंशन बराबर ना आए, तो उस केस में हम ठोक बजा के बोल सकते हैं कि ये इक्वेशन अगर डायमेंशनली इनकरेक्ट है तो रियल लाइफ में भी ये इनकरेक्ट होगी। जैसे कि ये वाला एग्जांपल ले लेते हैं, और इसके साथ ही मैं आपको एक और एग्जांपल भी करा दूंगा, क्योंकि एक मैं आपको इनकरेक्ट भी कराऊंगा ताकि आप समझ पाओ, ठीक है। जैसे ये वाली इक्वेशन ले लेते हैं। अब यहाँ पे अगर मेरे पास, मैं पहले एलएचएस की अगर बात करता हूँ तो एलएचएस मेरे पास आ जाएगा प्रेशर इनटू में एरिया। अब मैं यहाँ पे एलएचएस के डायमेंशंस जो है वो लिख देता हूँ। प्रेशर आज ही हमने निकाला था, फोर्स अपॉन में एरिया होता है, है ना। फोर्स अपॉन एरिया होगा तो M L minus one T minus two हो जाएगा, और एरिया के लिए तो हमारे पास एल टू आ जाएगा। अब इससे अगर मैं एल की पावर माइनस वन है, यहाँ पे एल की पावर टू है, तो एक बच जाएगा, तो M L T minus two आ जाएगा। ये हमारे पास एल एच एस के डायमेंशंस आ गए। अब मैं यहाँ पे आर एच एस क्या है ये लिख लेता हूँ। आर एच एस मेरे पास है मास इनटू में एक्सेलरेशन है। सही कह रहा हूँ भाई? बिल्कुल सही कह रहा हूँ। अब यहाँ पे आर एच एस के अगर मैं डायमेंशन निकालना चाहूँ तो मास के लिए कैपिटल एम आ गया और एक्सेलरेशन के लिए अब तक याद हो गया होगा एल टी माइनस टू आ गया। तो यहाँ पे आ गया M L T minus two. तो क्या यहाँ पे भी एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन बराबर आ गए? तो एज वही स्टेटमेंट आ जाएगी, एल एच एस के डायमेंशन बराबर आ जाएंगे आर एच एस के। So equation is dimensionally correct. Equation dimensionally तो करेक्ट है, एक्चुअली में करेक्ट है कि नहीं ये आपको नहीं पता, ठीक है। तो आप सोच रहे होगे इसका फायदा क्या, तो अगले वाले में मैं आपको फायदा बताऊंगा। हम यहाँ पे एक इक्वेशन करते हैं, सब्र करो। जैसे कि यहाँ पे मैं तीसरा एग्जांपल करा रहा हूं आपको। यहाँ पे मान लो आया हमारे पास कि एनर्जी अपॉन में time is equal to force upon में वेलोसिटी, ठीक है। अब मान लो मुझे चेक करना है कि ये इक्वेशन करेक्ट है कि नहीं है, ठीक है। पहले आओ करते हैं, फिर इसका कंक्लूजन निकालेंगे। जल्दी जल्दी करते हैं, थोड़ा कम स्टेप्स में काम करते हैं। तो पहले हमारे पास एल एच एस लिखेंगे, एनर्जी अपॉन में टाइम, और फिर मैं निकालूंगा यहाँ पे एल एच एस के डायमेंशन। एनर्जी के लिए मैंने आपको बताया M L two T minus two, कोई भी एनर्जी हो उससे क्या फर्क पड़ता है। और टाइम के लिए हमारे पास क्या आ जाएगा टी, तो यहाँ से इसके डायमेंशन आ जाएंगे M L two T minus three.
अब मैं यहाँ से आर एच एस के लिए काम कर लेता हूँ, तो आर एच एस में मेरे पास कौन आ जाता है, आर एच एस में मेरे पास आ जाता है फोर्स अपॉन में वेलोसिटी। अब यहाँ से मैं फोर्स के डायमेंशन निकाल लेता हूँ और वेलोसिटी के भी डायमेंशन निकाल लेता हूँ। तो फोर्स के डायमेंशंस मेरे पास क्या आ जाएंगे भाई, M L T minus two, और वेलोसिटी के लिए क्या आ जाएंगे, एल टी माइनस वन। अब अगर मैं इन दोनों के डायमेंशंस यहाँ पे कैलकुलेट करके इधर पुट कर देता हूँ तो क्या आ जाएगा मेरे पास, यहाँ पे एल से एल कैंसिल हो जाएगा और टी से टी भी कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे माइनस वन है, तो यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा एम, एल से एल कैंसिल हुआ तो एल की पावर जीरो आ गई और टी की पावर बची माइनस वन। अब यहाँ पे अभी तक दोनों क्वेश्चन जो किए थे उसमें एल एच एस और आर एच एस के जो डायमेंशंस आए थे वो सेम आए थे कि नहीं, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में आप देख सकते हो कि एल एच एस और आर एच एस के जो डायमेंशंस आए हैं वो सेम नहीं आए हैं, अलग हैं। तो क्या मैं यहाँ पे पहले तो लिखूंगा कि जो एल एच एस के डायमेंशंस हैं वो बराबर नहीं आए हैं आर एच एस के। अब अगर बराबर नहीं आए हैं तो क्या या अगर एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन ही बराबर नहीं है तो मतलब एल एच एस और आर एच एस की unit भी बराबर नहीं है, और अगर unit ही बराबर नहीं है तो आप इतनी अकल लगा सकते हो कि वो इक्वेशन कभी भी करेक्ट हो ही नहीं सकती है, यानी ये इक्वेशन करेक्ट है, या ये ये इक्वेशन इनकरेक्ट है, ये गलत इक्वेशन है। तो यहाँ पे आप लिख दोगे सो इक्वेशन इज इनकरेक्ट। अब डायमेंशनली इनकरेक्ट नहीं लिखा है मैंने, मैंने ठोक बजा के लिखा है कि ये इनकरेक्ट है। तो एक्चुअली में अगर बराबर आ जाए तो हमारे लिए एज सच वो कोई फायदे की चीज नहीं है, लेकिन एल एच एस और आर एच एस के डायमेंशन अगर बराबर नहीं आए तो हमारे लिए वो बहुत फायदे की चीज होगी, बिकॉज हम ये समझ जाएंगे कि वो इक्वेशन गलत है अगर बराबर नहीं आए तो। तो इस फर्स्ट एप्लीकेशन से हम ये पता लगा सकते हैं कि कोई भी इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है या इनकरेक्ट है, और इनकरेक्ट तो हम एक्चुअली भी पता लगा सकते हैं। तो आप चाहो तो कहीं पे एक नोट का पॉइंट लिख सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट नोट का पॉइंट है, मैं बोल देता हूं, लिख लो। If equation is dimensionally correct then it is not necessary, if equation is dimensionally correct then it is not necessary, if equation is dimensionally correct then it is not necessary that, then it is not necessary that it is actually correct. But if equation is dimensionally incorrect, if equation is dimensionally incorrect, then it must be incorrect in real also या physically also. ठीक है जी, समझ गए। तो ये हमारी पहली एप्लीकेशन हुई जहां पे हमने डायमेंशंस की मदद से पता लगाया कि कोई भी इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है या इनकरेक्ट है। अब यहां पे अगर हम लोग बात करें हमारी, अ, सेकेंड एप्लीकेशन की, और वो है to convert the system of units. अब यहां पे हम क्या करने वाले हैं, सुनना, आपने बचपन से बहुत बार एक unit को दूसरे unit में कन्वर्ट किया है। ऐसे जब हम छोटे थे तो मीटर को सेंटीमीटर में करते थे या किलोमीटर को मीटर में करते थे, अभी भी करते हैं।
या आपने नाइन्थ क्लास में आके किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना सीखा होगा, या मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में। बट ये बहुत छोटी छोटी यूनिट्स थी। अगर कहीं पे कोई unit बहुत बड़ी हो जाए, जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि केजी मीटर स्क्वायर सेकंड के पावर माइनस सेवन को कन्वर्ट करो ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर सेकंड के पावर माइनस सेवन में, तो हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ, बिकॉज यहाँ पे unit बड़ी बड़ी आ गई है। या फिर ऐसा आगे लिखा आ जाए कहीं केजी के पावर थ्री मीटर के पावर माइनस हाफ लिखा आ जाए, हाफ में तो आपकी सांसें फूल जाएंगे बेटा। इसको अगर कन्वर्ट करना हो ग्राम क्यूब सेंटीमीटर के पावर माइनस हाफ और सेकेंड माइनस सेवन, तो इस केस में आप शायद कर ही नहीं पाओगे नॉर्मल तरीके से, जैसे कि हम आज तक करते आए थे। तो इसके लिए हमारे पास डायमेंशंस हमारी हेल्प करेंगे। डायमेंशनल एनालिसिस की मदद से हम किसी भी एक सिस्टम ऑफ unit को दूसरे सिस्टम ऑफ unit में कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके लिए पहले आपको समझना होगा कि ब्रॉडली हमारे पास unit सिस्टम जो है, ब्रॉडली हमारे पास unit सिस्टम जो है वो कितने प्रकार के हैं। तो ब्रॉडली हमारे पास तीन प्रकार के unit सिस्टम है, जो कि हमारे कित-, वैसे तो unit सिस्टम इनफाइनाइट है। आई होप आप ये बात जानते होंगे, हर देश में हर जगह पे अलग अलग यूनिट्स के सिस्टम चलते हैं। जैसे आपने कभी डब्ल्यू डब्ल्यू ई देखा हो, और कई देशों में जब रेसलर एंटर मारता है तो ऐसे बोलते हैं कि भैया बिग शो आ गया है जिसका वजन 500 पाउंड्स है। या अगर आप कोई फिटनेस रील देखते हो फॉरेन कंट्री के इन्फ्लुएंसर्स की, तो वहाँ जो वजन उठा रहे होते हैं उसके उनके डंबल्स पे एल बी एस या पाउंड्स लिखा होता है। बट इंडिया में तो पाउंड नहीं चलता है, आप सबको पता है। या फिर आपने कभी कोई सुपर कार देखी होगी जो किसी फॉरेन कंट्री में चल रही होगी, तो कहीं कहीं जगहों पे किलोमीटर पर आवर में स्पीड होती है, बट कहीं कहीं जगहों पे आपने माइल्स पर आवर भी देखा होगा, बट इंडिया में तो माइल्स चलता ही नहीं है। मतलब, अ, जबरदस्ती वाली बात है, कहीं भी यूज कर रहे हो तो। तो unit सिस्टम हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। सबसे पहला आता है हमारे पास एम के एस सिस्टम, फिर आता है हमारे पास सी जी एस सिस्टम, और फिर आता है हमारे पास एफ पी एस। अब ये एम के एस, सी जी एस और एफ पी एस का मतलब क्या है? एम के एस का मतलब क्या है कि जो लंबाई हम लोग यूज करेंगे वो मीटर में करेंगे, मास जो है वो किलोग्राम में करेंगे और टाइम जो है वो हम सेकंड में करेंगे। सी जी एस का मतलब आप समझ ही गए होंगे शायद, अब लेंथ जो है वो हम सेंटीमीटर में यूज करेंगे, मास जो है वो हम ग्राम में करेंगे, लेकिन टाइम हमारा सेकंड में ही यूज होगा। एंड अगेन शायद एफ पी एस भी आप समझ गए हो, लेंथ जो है वो हम फीट में यूज करेंगे, मास जो है वो हम लोग पाउंड में यूज करेंगे और टाइम जो है वो हम सेकंड में यूज करेंगे। अब आप मुझे बताओ, खुद ही मन में इसका आंसर दे दो, इनमें से ऐसी कौन सा सिस्टम है जिसको हम इंडिया में ना के बराबर यूज करते हैं और आप तो इलेवन ट्वेल्थ में करने ही नहीं वाले हो, तो वो है एफ पी एस, है ना। एफ पी एस को हम लोग ना के बराबर यूज करते हैं। आज वैसे तो पहले आज तक पा-, मुझे मैंने नोटिस किया है कि आज से पाँच साल पहले लंबाई फीट में नापी जाती थी बहुत ज़्यादा, छः फीट का इंसान है, पाँच फीट, लेकिन अगर आप आज के डेट में ऐप इंस्टॉल करो हेल्थ वेल्थ वाले, तो क्या नोटिस करोगे कि ज़्यादातर केसेस में जो लेंथ है वो वहाँ पे फीट में नापी नहीं जा रही है, अब सेंटीमीटर में पूछ रहे हैं, है ना। तो ठीक है, बट पॉइंट इज कि एफपीएस हमारे इंडिया में बहुत कम यूज होता है, इसीलिए हम ज़्यादातर ज़्यादातर क्या हर एक क्वेश्चन ही एमकेएस से सीजीएस या सीजीएस से एमकेएस ही पढ़ने वाले हैं। अब क्या ये बात कहना सही होगा कि जो एमकेएस है वो एक प्रकार से एसआई भी है, क्योंकि देखो आप इसमें लंबाई मीटर में है, मास केजी में और टाइम सेकेंड में, तो ये सब एसआई भी है। तो हमें क्या करना है इस चैप्टर के अंदर, हमें सीखना है कि कैसे एमकेएस को हम लोग सीजीएस में कन्वर्ट करेंगे या फिर सीजीएस को एमकेएस, बिकॉज यही दोनों हमें बेसिकली हमारी 11th क्लास में काम आएंगी, हम एफपीएस पे कहीं पे नहीं जाने वाले। अब कैसे कन्वर्ट करते हैं एक को दूसरे में? क्या मैंने आपको बोला कि एमकेएस जो है वो एक प्रकार से एसआई भी है? तो आंसर है हाँ, मैंने आपको ऐसा बोला। ठीक है, चलो क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं तभी समझ में आएगा। पहला क्वेश्चन आया, मान लो convert seven KG square metre square second minus two into CGS. सबसे पहले जब भी क्वेश्चन आए तो आपको यह पता होना चाहिए कि आप कौन सी unit में खड़े हुए हो और आपको यह भी पता होना चाहिए कि आप कौन सी unit में जा रहे हो। तो देखो हम कहाँ खड़े हुए हैं, क्या हम एमकेएस में खड़े हुए हैं? यस, क्योंकि हमारी जो लेंथ है मीटर में है, मास केजी में और टाइम सेकंड में है, और हमें जाना कहाँ है? सीजीएस में जाना है, वो तो बोल ही रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या फॉर्मेट है, पहला फॉर्मेट समझना बड़ा ध्यान से, अगला वाला आसान लगेगा। एक फॉर्मूला होगा, फॉर्मूले से पहले आपको जिसको भी कन्वर्ट करना है, जिस भी unit को आपको कन्वर्ट करना है, आपको उसके डायमेंशंस निकालने होंगे। यानी कि एक unit को दूसरे unit में कन्वर्ट करने से पहले आपको डायमेंशंस निकालने होंगे, ये समझो। जैसे कि आपको किसको कन्वर्ट करना है, KG square metre square second के पावर माइनस टू को कन्वर्ट करना है, तो आप इसके क्या निकालोगे, डायमेंशंस। कैसे निकालेंगे भाई? केजी का मतलब मास है तो एम की पावर टू हो गया, मीटर का मतलब लेंथ है तो लेंथ की पावर टू हो गया, सेकंड का मतलब टाइम है तो टाइम की पावर माइनस टू हो गया। इतना हो गया, ये हो गया। हर बार ये करना है, हर बार आपको जिसको भी कन्वर्ट करना है उसके आपको क्या लिखने हैं, सबसे पहले डायमेंशंस। फिर एक फॉर्मूला आएगा, फॉर्मूला क्या है, N two is equal to N one, M one upon M two की power x, L one upon L two की power y, T one upon T two की पावर z। अब ये फॉर्मूला देख के घबराओ मत, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, हर एक का कुछ ना कुछ मतलब है। N2 तो हमें निकालना है, ठीक है ना, N2 वो है जिसमें हमें जाना है, ठीक है। N1 का मतलब कितना मैग्नीट्यूड आपको दे रखा है, जैसे आपको बोल रखा है seven K G square metre square second की पावर माइनस टू को कन्वर्ट करो, तो यहां पे हमारे पास जो सेवन हो गया वो N1 हो गया। अब ध्यान से सुनो, ये जो M1 है, ये जो L1 है और ये जो T1 है, ये वो यूनिट्स हैं जहां पे अभी आप प्रेजेंट हो, और M2, L2, T2 वो है जहां पे आपको जाना है, ध्यान रखना हमेशा। अब M1, L1, T1 अगर वो है जहां पे आप खड़े हुए हो तो मास आप केजी में लेके आए हो, लेंथ आप मीटर में लेके आए हो और टाइम आप सेकंड में लेके आए हो। और M2, L2, T2 क्या है, कहाँ आपको जाना है, तो आपको जाना कहाँ है ग्राम में, जाना कहाँ है सेंटीमीटर में और जाना कहाँ है सेकंड में। और ये जो एक्स वाई जेड है ये वो पावर है जो डायमेंशंस की है, रिलेट कर पा रहे हो कि ये वो पावर डायमेंशंस की है। जैसे यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या हमारे पास टू, यहाँ पे वाई की वैल्यू क्या हमारे पास टू और टाइम की वैल्यू क्या हमारे पास माइनस टू। क्या सेकंड से सेकंड कट गया बेटा? यस, जैसा आपका कटा था तो सेकंड से सेकंड यहाँ पे कट गया। अब ऑब्वियस सी बात है, जब भी हम एमकेएस से सीजीएस या सीजीएस से एमकेएस जाएंगे तो सेकंड से सेकंड हमेशा कटेगा ही, जैसे आपका कटा था। तो सेकंड से सेकंड तो हमेशा कटना ही है अगर आप एमकेएस से सीजीएस या सीजीएस से एमकेएस जा रहे हो। इतना तो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आगे क्या करना है, ये पूरा तो सॉल्व हुआ नहीं है। अब अब क्या करना है, मैं चाहता हूं कि केजी को भी मैं काटूं, लेकिन केजी अलग है ग्राम अलग है, ये कट नहीं सकता। तो क्या मैं केजी को थाउजेंड ग्राम लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, क्योंकि केजी में थाउजेंड ग्राम होते हैं। ऐसे ही क्या मैं मीटर को हंड्रेड सेंटीमीटर लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं, इसकी पावर टू है और ये तो कट ही चुका है। अब ध्यान देंगे, क्या ग्राम से ग्राम कैंसिल हो जाएगा? यस, तो थाउजेंड की पावर टू बच जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास एन टू जो है वो आ गया सेवन। अब थाउजेंड की पावर टू का मतलब टेन की पावर सिक्स होता है, तो यहाँ पे मेरे पास आ गया टेन की पावर सिक्स, ठीक है। और यहाँ पे हंड्रेड की पावर टू का मतलब टेन की पावर फोर होता है, तो कुल मिला के मेरे पास क्या आ गया, सेवन इंटू में टेन की पावर टेन आ गया, टेन आ गया। अब क्या, यानी कि मैंने सेवन के जी, सेवन के जी स्क्वायर मीटर स्क्वायर सेकेंड की पावर माइनस टू को कन्वर्ट कर दिया सेवन इंटू में टेन की पावर सेवन सीजीएस में। अब इसे सीजीएस में कैसे लिखूं, तो केजी को सीजीएस में बोलेंगे ग्राम, उसका स्क्वायर, मीटर को सीजीएस में बोलेंगे सेंटीमीटर, उसका स्क्वायर, और सेकंड को सीजीएस में सेकंड ही कहते हैं, तो माइनस टू। बड़ा ही प्यारा सवाल। आओ दोबारा समझते हो कि पहला क्वेश्चन था और एक और क्वेश्चन कराऊंगा, चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो समझते हैं हमने क्या किया, हमने एक unit को दूसरे unit में कन्वर्ट करना था और किस से किस में जाना था। क्वेश्चन में बोल रखा था कि एमकेएस से, क्योंकि यहाँ पे एमकेएस की फॉर्म में है, आपको सीजीएस में जाना है, ठीक है। तो हमने फॉर्म पहले तो सबसे पहले तो हमने उसके डायमेंशन निकाले। हमेशा ही ये करना होगा, जिसको भी आपको कन्वर्ट करना है उसके आपको डायमेंशन निकालने पड़ेंगे। फिर एक फॉर्मूला लगाया N two is equal to N one, M one upon M two की पावर एक्स, एल वन, ठीक है। अब इसमें जो एन टू है वो तो हमें निकालना है, एन वन का मतलब है कितना मैग्नीट्यूड हमें गिवन है, M one L one T one वो है जहां पे अभी हम प्रेजेंट हैं, जैसे कि एम के एस में प्रेजेंट है तो के जी मीटर और सेकेंड, और L two L two T two क्या है जहां पे हमें जाना है, ग्राम सेंटीमीटर सेकेंड। मान लो ये क्वेश्चन उल्टा होता, कि आपको सीजीएस से एमकेएस में जाना होता तो फिर ये उल्टा हो जाता, ऊपर ग्राम आता क्योंकि आप सीजीएस में खड़े हो, सेंटीमीटर आता सेकंड और नीचे केजी मीटर और सेकंड आ जाता। उसके बाद हमने कुछ नहीं किया, बाकी तो मैथ्स लगाई है, ठीक है। आओ चलो एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, कोई दिक्कत थोड़ी ना हो रही है। चलो आओ एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा जल्दबाजी है यहाँ पे। कन्वर्ट 5 न्यूटन इनटू सीजीएस। सबसे पहली बात, पिछले वाले क्वेश्चन में साफ साफ दिख रहा था कि ये एमकेएस है, यहाँ पे न्यूटन दे दिया। क्या न्यूटन एक एसआई unit है? यस, और एसआई unit हमेशा एमकेएस ही होती है। तो देखा जाए तो इस क्वेश्चन में भी आपको एमकेएस से सीजीएस ही जाना है, बस न्यूटन दे रखा है। चलो आओ, सबसे पहला काम, सबसे पहला काम आपको कन्वर्ट किसको करना है? न्यूटन को, तो उसके डायमेंशन लिखेंगे। क्या न्यूटन एक फोर्स है? यस, फोर्स है, तो फोर्स के dimensions M L two, sorry M L T minus two, सही है क्या? ठीक है। फॉर्मूला क्या था भाई? फॉर्मूला साथ साथ बोलो तभी याद होगा। N two is equal to N one, M one upon M two की power X, L one upon L two की power Y, T one upon T two की पावर जेड, सही है। एन टू हमें निकालना है, एन वन क्या है, कितना दे रखा है? फाइव दे रखा है। एम वन क्या है भाई, कहाँ खड़े हो आप? केजी में खड़े हो, क्योंकि न्यूटन एक एसआई unit है और एसआई क्या होती है? एमकेएस होती है। लेंथ में कहाँ खड़े हो? साथ साथ बोलना पड़ेगा, मीटर में खड़े हो। और टाइम में कहाँ खड़े हो आप? सेकंड में खड़े हो। कहाँ पे जाना है आपको? आपको सीजीएस में जाना है, तो मास के लिए ग्राम हो गया, लेंथ के लिए सेंटीमीटर हो गया, टाइम के लिए सेकंड हो गया। मास की पावर वन है, लिखना ही नहीं लिखना आपकी मर्जी है। लेंथ की पावर भी वन है, लेकिन टाइम की माइनस टू, ये तो कैंसिल ही हो गया, ये तो कटना ही है, मैंने आपको बताया, ठीक है। तो यहाँ पे फाइव आ गया। अब क्या यहाँ पे केजी और ग्राम है, तो केजी के लिए मैं क्या लिख दूंगा, थाउजेंड ग्राम अपॉन में ग्राम, इसकी पावर वन है। यहाँ पे मैं लिख दूंगा हंड्रेड सेंटीमीटर अपॉन में सेंटीमीटर, इसकी पावर वन है। अब ये कैंसिल हो गया, तो कुल मिला के मेरे पास क्या बच गया, देखो एन टू जो बच गया वो बच गया फाइव, यहाँ पे टेन की पावर थ्री है, यहाँ पे टेन की पावर टू है, तो इन टू में टेन की पावर फाइव आ गया। अब अगर मैं आपको बोलूं कि क्या फाइव न्यूटन को मैंने कन्वर्ट कर दिया है फाइव इंटू में टेन की पावर फाइव में, लेकिन मेन बात क्या आती है, जैसे यहाँ पे KG square metre square second की पावर माइनस टू को मैंने सीजीएस में क्या बोला, gram square centimetre square second की पावर माइनस टू। अब न्यूटन को मैं सीजीएस में क्या बोलूं, तो न्यूटन को हमने सीजीएस में एक स्पेशल नाम दिया है और वो है डाइन्स। तो फाइव न्यूटन जो है वो फाइव इंटू में टेन की पावर फाइव डाइन्स हो जाएगा। तो ध्यान रखना, हमें ये दो नाम याद रखने हैं। जैसे न्यूटन को हम एसआई में बोलते हैं फोर्स के लिए, ऐसे डाइन्स जो है वो सीजीएस में कहलाया जाता है।
तो यहाँ पे आप ये भी समझ गए होंगे कि वन न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइंस होते हैं, क्योंकि देखो यहाँ पे फाइव न्यूटन में फाइव इंटू में टेन की पावर फाइव डाइंस आए, मतलब एक न्यूटन में टेन की पावर फाइव डाइंस होते हैं। और ऐसे ही वन जूल में, आप जूल के लिए भी होता है, आपको दो के लिए ही सीजीएस याद करनी है, बाकियों को तो सीजीएस में ऐसे लिखना है, लेकिन न्यूटन और जूल्स को यानी फोर्स को और वर्क को आपको याद करना है। ऐसे वन जूल में टेन की पावर सेवन अर्ग्स होते हैं, यानी जूल को हम अर्ग्स बोलते हैं। तो मैं जूल का सवाल आपको होमवर्क में भी दे देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं न्यूटन किया, आप क्या करना, कन्वर्ट करना 11 जूल को इनटू सीजीएस, तो आपको जो फाइनल आंसर मिलेगा 11 जूल का वो मिलेगा 11 इंटू में 10 की पावर 5 नहीं मिलेगा, 10 की पावर 7 मिलेगा, क्योंकि 1 जूल में 10 की पावर 7 होते हैं और जूल को सीजीएस में हम लोग क्या कहते हैं, अर्ग्स कहते हैं। तो ये कर लेना। अगर उल्टा आ जाए तो, अगर हमें सीजीएस से इसमें, यानी कि अगर मुझे gram square, centimetre square, second square से इसमें जाना हो, तो मैंने बताया एम वन फॉर्मूला सेम रहेगा, ये मत उल्टा देना, लेकिन ऊपर ग्राम आएगा नीचे केजी, ऊपर सेंटीमीटर नीचे मीटर, ऊपर सेकंड नीचे सेकंड आएगा, ध्यान रहेगा। तो ये दो क्वेश्चन है, इनको ठंडे दिमाग से मैं कहूंगा एक बार पढ़ लो और फिर तीसरा क्वेश्चन कर लो, मेरी रिक्वेस्ट होगी वीडियो पॉज कर लो, आराम से तीसरा क्वेश्चन कर लो, बिना करे आगे मत चलना, नहीं तो अगली एप्लीकेशन समझ में नहीं आएगी, पहले से रोक के कर लो जल्दी से। ठीक है जी, डन। तो I hope आपने एक बार इसको अच्छे से रिवाइज कर लिया है, क्योंकि अब हम सबसे इम्पॉर्टेंट एप्लीकेशन पे जा रहे हैं और वो है हाउ टू डिराइव फॉर्मूले। यानी देखो आप सब इतना तो जानते हो कि फिजिक्स में फॉर्मूले डिराइव करने की इंपॉर्टेंस क्या है। धीरे धीरे देखो अभी ना आपने science ली है तो अभी आप टेंथ क्लास में science को एक सब्जेक्ट कंसीडर करते हुए आ रहे थे, बट science के अंदर अपने आप में तीन अलग अलग ब्रांचेज हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, जो कि आप सभी जानते हैं। तो सबको देखने का नजरिया थोड़ा अलग होना चाहिए। जैसे बायोलॉजी जो है वो उतना फॉर्मूले पे डील नहीं करती, आप सब जानते हो, ना ही उतना फॉर्मूले पे डील केमिस्ट्री भी करती है। फिजिकल केमिस्ट्री में फिर भी फॉर्मूले आते हैं, लेकिन ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में एज सच कोई बहुत बड़े बड़े फॉर्मूले नहीं हैं जिन पे पूरी ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक टिकी हुई हो। लेकिन आप सब जानते हैं कि फिजिक्स को पढ़ना बहुत ईजी हो गया, बहुत आसान हो गया जब से हमारे पास फॉर्मूले आए। जैसे अगर मान लो थोड़ी देर के लिए एग्जांपल के तौर पे सबको पता था कि फोर्स क्या है, है ना, फोर्स का मतलब बल होता था, इससे हम रुके हुए ऑब्जेक्ट को चला सकते थे, चलते हुए ऑब्जेक्ट को रोक सकते थे, एटसेट्रा एटसेट्रा। लेकिन फोर्स का फॉर्मूला जब आया तो हम समझ पाए कि हाँ यार, मास के बढ़ने पे फोर्स बढ़ती है, एक्सेलरेशन के बढ़ने पे भी फोर्स बढ़ती है, तो चीजें बेहतर हो गई। तो यहीं पे अगर मैं फॉर्मूले को डिराइव करता हूँ, मेरे पास एक फॉर्मूला आता है, तो उससे मुझे उसको पढ़ने में और आसानी होगी, और डायमेंशनल एनालिसिस की मदद से हम फॉर्मूलों को डिराइव कर सकते हैं।
कैसे कर सकते हैं? अगेन ये जो टॉपिक है इसके ऊपर हम लोग दो घंटा, चार घंटा, दस घंटा बात कर सकते हैं। मेरे यकीन मानिए पेड बैचेस के अंदर हम आ, इसके ही अपने आप में दस बारह सवाल करते हैं। NCERT को मिला लो, असाइनमेंट्स को मिला लो, तो पचास साठ सवाल हो जाएंगे, बिकॉज ये वो टॉपिक है जहां से सबसे ज्यादा सवाल घूम के बनते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं हम लोग, ठीक है ना, कि if potential energy of a body depends on mass, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity and and height of body, derive its formula dimensionally. मैं बोल भी साथ साथ इसलिए रहा हूँ क्योंकि मैं तेज लिख रहा हूँ तो राइटिंग अजीब आ रही होगी, वैसे भी मेरी राइटिंग बहुत अजीब है, तो आपको अगर लिखना है तो साथ साथ लिख सकते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है ये सबसे बेसिक और सबसे इजी क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, धीरे धीरे लेवल को बढ़ाएंगे, दो तीन क्वेश्चन करते हैं। चलो आओ, सबसे पहले आपको जब भी फॉर्मूला डिराइव करने के क्वेश्चन दे रखे होंगे तो उनमें एक आपको फॉर्मेट दिखेगा। क्वेश्चन में भी आपको बोल रखा होगा कि एक चीज है, आपको उसका फॉर्मूला डिराइव करना है, तो आपको पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला डिराइव करना है और हमेशा आपको दे रखा होगा कि वो कौन कौन सी चीजों पे डिपेंड कर रही है। जैसे कि यहाँ पे बोल रखा है कि वो मास पे डिपेंड कर रही है, यहाँ पे दे रखा है कि वो एक्सेलरेशन पे डिपेंड कर रही है, और यहाँ पे दे रखा है कि वो साथ ही साथ हाइट पे भी डिपेंड कर रही है। अच्छा, अब हो सकता है कि आपको पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पहले से पता हो, तो अगर पता है तो आप उसे इग्नोर करो, बिकॉज यहाँ पे हम फॉर्मूला डिराइव कर रहे हैं और डेरिवेशन के मजे तभी आएंगे जब आप ये एज्यूम करके चलो कि आपको फॉर्मूला पता ही नहीं है, ठीक है ना। अब इस केस में बहुत ध्यान से सुनना, पहला क्वेश्चन है, थोड़ा अटपटा लग सकता है, लेकिन पूरा होने के बाद जब दूसरा क्वेश्चन करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको चीजें समझ में आएंगी, हो सकता है पहले से ही आ जाए। तो क्या मुझे ये बोल रखा है कि पोटेंशियल एनर्जी इन पे डिपेंड कर रही है? हाँ, बट ये नहीं पता रखा कि वो कैसे कर रही है, मतलब वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या वो इन्वर्सली है या पावर क्या आएगी। मान लो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है m square g by h, तो मुझे नहीं पता, मुझे इतना पता है कि वो मास पे डिपेंड कर रहा है, जी पे एच पे। क्या पता फॉर्मूला होता हो एम जी की पावर टू और अंडर रूट एच, तो कुछ वैसे तो देखो आपको मुझे पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला पता है, मैं कह रहा हूं कोई ऐसा फॉर्मूला जैसे अगला जो फॉर्मूला मैं कराऊंगा आपको दूर दूर तक नहीं पता होगा कि उसका एक्चुअल फॉर्मूला क्या है, क्योंकि आपने आज तक तो टेंथ में पढ़ा नहीं है। तो इस केस में ये जो पावर है ये कुछ भी आ सकती है, m की पावर वन आ सकती है, टू आ सकती है, हाफ आ सकती है, माइनस आ सकती है, प्लस आ सकती है। तो उस केस में अभी क्या कर रहा हूं, लेट कर रहा हूं कि जो पावर ऑफ मास है वो x है, ठीक है ना। ऐसे ही पावर ऑफ एक्सेलरेशन जो है वो मैं y मान रहा हूं, और पावर ऑफ हाइट जो है, अच्छा एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी है क्योंकि ये, तो एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी को हम लोग g से रिप्रेजेंट करें तो बेहतर रहेगा, और पावर ऑफ हाइट को मैं यहाँ पे z मान रहा हूं। अगर ऐसा है तो पोटेंशियल एनर्जी प्रोपोर्शनल आ जाएगा m की पावर x के, g की पावर y के और h की पावर z के। क्या मैंने इसे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बोला है? नहीं, यहाँ पे जो x y z की पावर है वो कुछ भी हो सकती है। अगर x y z तब की पावर प्लस आ जाती है, इसका मतलब है कि पोटेंशियल एनर्जी इन तीनों के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगी। अगर x y z की पावर नेगेटिव आ जाती है तो इन्वर्सली आ जाएगी, और कई केसेस में ऐसा भी हो सकता है कि पावर जीरो आ जाए। पावर जीरो आ जाएगा तो मतलब होगा कि वो डिपेंड नहीं कर रहा, बस क्वेश्चन में दे दिया जान के, बट एक्चुअली में जो फॉर्मूला है उसमें वो चीज आती ही नहीं है। मैं ऐसा भी क्वेश्चन आपको कराऊंगा अभी, लेकिन अभी के लिए अब अगर मुझे प्रोपोर्शनल का साइन हटाना है और यहाँ पे मुझे अगर इक्वल लगाना है तो हम लोग नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि हमें एक कांस्टेंट जो है वो यहाँ पे अप्लाई करना होगा। तो इस वाली इक्वेशन को मैं यहाँ पे पहली इक्वेशन मान लेता हूँ। ऐसा आपको हर बार करना ही होगा, हर बार करना होगा, ठीक है। अब आगे क्या, अब मैं क्या कर रहा हूं, अगर ये इक्वेशन करेक्ट है तो ऑब्वियस सी बात है जो एल एच एस के हमारे पास डायमेंशंस होंगे, क्या वो डायमेंशंस आर एच एस के बराबर होंगे? यस, एल एच एस के डायमेंशंस जो हैं वो आर एच एस के डायमेंशंस के बराबर होंगे। अब एल एच एस में कौन बैठा हुआ है? एल एच एस में बैठा हुआ है पोटेंशियल एनर्जी। पोटेंशियल एनर्जी क्या है? एनर्जी है, एनर्जी है, एनर्जी है तो एनर्जी के dimensions M L two T minus two होंगे, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। यहाँ पे के क्या है? कांस्टेंट, कांस्टेंट के कोई डायमेंशन नहीं होंगे। बचा क्या? एम, एम की पावर क्या आ जाएगा हमारे पास? एक्स आ जाएगा। हाइट जी, जी क्या है? एक्सेलरेशन है, एक्सेलरेशन तो एल टी माइनस टू की पावर क्या आ जाएगा? वाई, और यहाँ पे एल की पावर हमारे पास क्या आ जाएगा? जेड। अब जो बोलने जा रहा हूं ये जीवन भर काम आएगा, मूल मंत्र दे रहा हूं आपको, बहुत ही कीमती। इस वाले क्वेश्चन में आर एच एस को आपको कब तक सॉल्व करना है? जब तक वो भी एम एल टी के फॉर्म में नहीं आ जाता। जैसे वो भी एम एल टी के फॉर्म में आ जाएगा, आप एल एच एस और आर एच एस को कंपेयर कर सकते हो और एक्स वाई जेड निकाल सकते हो। समझाता हूं। सबसे पहले आप इसे एम एल टी के फॉर्म में कन्वर्ट करो, तो एम की पावर क्या आ गया? एक्स, एल की पावर क्या आ गया? वाई है, और यहाँ पे जेड भी है, और यहाँ पे टी की पावर क्या आ गया? माइनस टू वाई आ गया। अब ये भी एम एल टी की फॉर्म में आ चुका है, ये भी एम एल टी की फॉर्म में आ चुका है, तो अब हम इसे कंपेयर कर सकते हैं ना मैथ्स के हिसाब से। अगर ये भी एम एल टी की फॉर्म में आ चुका है, ये भी एम एल टी की फॉर्म में आ चुका है, तो वी कैन कंपेयर नाउ. यहाँ पे एम की पावर क्या है? एक्स है। यहाँ पे एम की पावर क्या है? वन है। तो आप देख सकते हो कि एक्स की वैल्यू तो हमारे पास वन आ गई। इसका मतलब पोटेंशियल एनर्जी मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बिकॉज पावर प्लस में आई है।
अच्छा, अब यहाँ पे देखो t की पावर क्या है, माइनस टू वाई है, है ना, और यहाँ पे t की पावर क्या है, माइनस टू, माइनस टू से माइनस टू कैंसिल हो गया, तो y की वैल्यू भी हमारे पास वन आ गई। इसका मतलब है कि potential energy acceleration due to gravity के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर यही वैल्यू मान लो माइनस वन आती, इसका मतलब है डिवाइड में चला जाता जी और वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता। अब क्योंकि हमारे पास, अ, L की पावर यहाँ पे देखो टू है, यहाँ पे L की पावर टू है, है ना, और यहाँ पे L की पावर टू क्या है, y plus z, y plus z है, ठीक है। क्या हमारे पास y की वैल्यू आ चुकी है, यहाँ y की वैल्यू हमारे पास वन आ चुकी है, तो भैया z की वैल्यू वन आ गई। क्या मैंने आपको ये बोला कि हमेशा x y z one आएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। इस वाले केस में क्योंकि पहला क्वेश्चन दिया है x y z सब वन आए, यानी सब के साथ पोटेंशियल एनर्जी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब आपको क्या करना है, putting x y and z in first equation. First equation में x y z को हम लोग डाल देंगे। अब x y z को फर्स्ट इक्वेशन में डाल देंगे तो फर्स्ट इक्वेशन क्या थी हमारे पास, m की पावर x, g की पावर y, a की पावर z। तो इस हिसाब से अगर बात करें तो पोटेंशियल एनर्जी हमारे पास आ गया था k, m की पावर x, g की पावर y और h की पावर z। तीनों की वैल्यू हमारे पास वन वन आई, तो फॉर्मूला आ गया एम जी एच। अब जो होशियार बच्चा उसको पता है कि पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, उसको पता है पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एम जी एच होता है, पता है ना, लेकिन हमें तो डिराइव करना है। अब आप कहोगे सर पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला तो एम जी एच होता है, लेकिन यहाँ तो फॉर्मूला के एम जी एच आया है। तो हाँ भाई, यही एक लिमिटेशन होने वाली है कि इस तरीके से यानी डायमेंशनल एनालिसिस के मदद से जब आप कोई भी फॉर्मूला डिराइव करोगे तो आपको के यानी कांस्टेंट्स की वैल्यू नहीं मिलने वाली। और आगे जाके हमें यहाँ पे इसको लिमिटेशन में पढ़ना भी है कि भैया इसकी लिमिटेशन क्या है। तो इसकी लिमिटेशन पहले तो यही है कि अगर आपकी इक्वेशन में कोई कांस्टेंट है तो आपको इससे कांस्टेंट की जो वैल्यू है वो मिलने वाली नहीं है। पहला क्वेश्चन हो सकता है आपको समझ में ना आया हो, एक और कराऊंगा आपको, मैं गारंटी देता हूं समझ में आएगा, लेकिन फॉर्मेट को समझो। सबसे पहले क्वेश्चन दे रखा होगा, क्वेश्चन में आपको ये बोल रखा होगा कि आप किस किस पर डिपेंड कर रहे हो, फिर आपको उनकी पावर को एक्स वाई जेड ले लेना है, तीन होंगे तो एक्स वाई जेड, दो होंगे तो एक्स वाई, तीन से ज्यादा होंगे नहीं, ठीक है ना। और फिर आपको प्रोपोर्शनल करके ये इक्वेशन बनानी है, कांस्टेंट लगाना है, इतना तो हमेशा करना है। इसके बाद आपको एल एच एस के डायमेंशन निकालने, आर एच एस के निकालने। आर एच एस के डायमेंशन तब तक निकालने हैं जब तक वो भी एम एल टी की फॉर्म में ना आ जाए। उसके बाद आप उसे कंपेयर करोगे, एक्स वाई जेड की पावर आ जाएंगी आपके पास, वैल्यूज को पुट कर दोगे, ठीक है। आओ एक और क्वेश्चन करते हैं, एक और सवाल करते हैं, चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। थोड़ा सा अजीब क्वेश्चन यहाँ पे करते हैं, आओ। अ, अच्छा, अगर किसी की पावर हाफ आती है तो हाफ का मतलब समझ गए ना, हाफ का मतलब होगा कि वो अंडर रूट हो जाएगा, हाफ का मतलब होगा कि वो अंडर रूट हो जाएगा। चलो आओ एक क्वेश्चन करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, एग्जाम में काफी बार पूछा गया, एनसीईआरटी का ही है। If time period of pendulum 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 depends on mass, length and acceleration due to gravity, due to gravity, derive its formula dimensionally, derive its formula dimensionally. तो अगेन सबसे पहले आप ये छांटो कि आपको किसका फॉर्मूला यहाँ पे डिराइव करना है। तो शायद दिख ही गया होगा आपको टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम का फॉर्मूला जो है वो डिराइव करना है। अब टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम किस किस पर डिपेंड करने को बोला गया है, एक तो ये डिपेंड कर रहा है भाई मास पे, एक तो ये भाई डिपेंड कर रहा है किस पे, लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, और एक ये डिपेंड कर रहा है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले क्या बोला था, आपको ये तो बोल रखा होगा कि वो किस किस पर डिपेंड कर रहे हैं, लेकिन आपको उनकी पावर गिवन नहीं होगी। अगर पावर जीरो आएगी तो आपको समझ जाना होगा कि वो उन पर डिपेंड नहीं कर रहा है, बस बोल रखा था। अगर पावर प्लस में आएगी तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, और अगर पावर माइनस में आ जाएगी तो इसका मतलब है कि वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो सबसे पहला काम क्या था, याद करो, क्या था, क्या था, क्या था, सही कह रहे हो। सबसे पहला काम है पावर लेट कर लेना। तो लेट कर लेते हैं सबसे पहली बात कि पावर ऑफ, अ, क्या, मास, मास की पावर हमारे पास क्या है, एक्स है। पावर ऑफ लेंथ, लेंथ की पावर हमारे पास क्या है, वाई है, और power of acceleration due to gravity को हम जेड मान लेते हैं। अगर ऐसा है तो जो टाइम पीरियड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा एम की पावर एक्स के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा एल की पावर वाई के, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आ जाएगा जी की पावर जेड के। फिर बोल रहा हूं, हमने यहाँ पे प्रोपोर्शनल बोला है डायरेक्टली टू एम की पावर एक्स। अब अगर एक्स की वैल्यू माइनस में आती है तो वो एक्चुअली में इनवर्सली हो जाएगा। मैं बहुत बार ये बात बोल रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो। प्रोपोर्शनल का साइन आके के लगा दिया, एम की पावर एक्स, एल की पावर वाई, जी की पावर जेड। मैंने आपको बोला ही था कि आपको हर बार इतना तो करना ही करना है, हर बार इतना तो करना ही करना है। इसको मान लो फर्स्ट इक्वेशन। अगेन अब अगर ये इक्वेशन करेक्ट है तो एल एच एस के जो डायमेंशंस हैं ये बराबर हो जाएंगे आर एच एस के डायमेंशन के। अब अगर एल एच एस के डायमेंशन आर एच एस के डायमेंशन के बराबर हो जाएंगे तो क्या मुझे फिर से एल एच एस के डायमेंशन लिखने हैं और आर एच एस को कब तक सॉल्व करना है, जब तक वो एम एल टी की फॉर्म में नहीं आता। अब एल एच एस में मेरे पास कौन है भाई, टाइम है, तो टाइम का तो टी होता है, और अगर अकेला टी नहीं लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा भाई, अब क्योंकि ये टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड को टाइम ही बोलते हैं, सेकेंड ही होगा। तो M zero L zero T, T की पावर वन। अब यहाँ पे इसको सॉल्व करते आओ, के के कोई डायमेंशन नहीं होंगे, मास के लिए कैपिटल एम की पावर एक्स, L के लिए एल की पावर y और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी यानी एक्सेलरेशन है तो एल टी माइनस टू की पावर z आ जाएगा। अब अगेन क्या बोला था मैंने, हमें आर एच एस को सॉल्व करना है जब तक वो एम एल टी की फॉर्म में ना आ जाए। तो एम की पावर एक्स आ गया, एल की पावर यहाँ पे वाई है, यहाँ पे जेड है, तो वाई प्लस जेड आ जाएगा और यहाँ पे टी की पावर है माइनस टू जेड। तो क्या ये एम एल टी की फॉर्म में आ गया? हाँ, ये भी एम एल टी की फॉर्म में है। अब इसे कंपेयर करते हैं और मजा देखना क्या आएगा भाई साहब। ये सवाल इंपॉर्टेंट क्यों है आप समझ जाओगे। आओ कंपेयर कर दें। यहाँ पे m की पावर क्या है? जीरो। यहाँ पे m की पावर क्या है? X। तो क्या x की पावर हमारे पास जीरो आ गई? इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब जो टाइम पीरियड ऑफ पेंडुलम है वो सिर्फ बोल रखा है, लेकिन वो मास पे डिपेंड एक्चुअली में नहीं करता है, सिर्फ दे दिया ऐसे समझ लो कंफ्यूज करने के लिए। अच्छा, हम लोग जब पहुंचेंगे ऑसिलेशन वाले चैप्टर में तो हम इसका एक्सपेरिमेंट भी करके दिखाते हैं कि हम आ, एक किलो लगा देंगे तो भी टाइम पीरियड सेम रहेगा, दो किलो लगा देंगे तो भी, क्योंकि बच्चों को लगता है यार अगर मैं बॉब को, पेंडुलम के बॉब को, नीचे वाले वजन को भारी कर दूंगा तो टाइम पीरियड तो चेंज होना चाहिए, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। ये ऑसिलेशन चैप्टर हमारे ही इलेवंथ क्लास के सिलेबस में है भी, ठीक है, पेड बैच में से करते भी हैं। तो यार देखो, अगर आपको हर चीज़ बहुत डिटेल में, बहुत डिटेल में चाहिए, जैसे कि ये चैप्टर जो है हमारे बैच के अंदर ही सात लेक्चर आठ लेक्चर में खत्म होता है, यानी सात आठ घंटे में। यहाँ तो हम इसको लगभग दो ढाई घंटे में करेंगे, सात आठ, और सात आठ घंटे के बाद भी ऐसा नहीं खत्म होता है, बस चैप्टर खत्म होता है, क्वेश्चंस तो चलते रहते हैं जीवन भर। तो अगर आपको हर चीज़ स्केड्यूल में डिटेल में चाहिए तो आप सबको पता ही है कि हमने पेड बैचेस लाए हुए हैं science and fun पे, लगभग लगभग दो हज़ार रुपये में पूरे साल के सारे सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हो। लिंक वगैरह आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप जानते ही हो सब, ठीक है ना। चलो उसके बारे में ना बात करके यूट्यूब पे तो हम पढ़ाई कर ही रहे हैं। एक्स की वैल्यू यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगी, जीरो। अब यहाँ पे टी की पावर क्या है, देखो यहाँ पे टी की पावर हमारे पास वन है और यहाँ पे टी की पावर क्या हमारे पास माइनस टू जेड है। तो यहां से z की वैल्यू मेरे पास माइनस हाफ आ जाएगी, z की वैल्यू मेरे पास माइनस हाफ आ जाएगी। अब x भी आ चुका है और z। अब देखो एक बात तो ये हो चुकी है कि ये जीरो आ गया, बड़ा अजीब तो ये भी है। सेकंड, हाफ का मतलब क्या है, माइनस का मतलब तो हम समझ जाएंगे इनवर्सली है। हाफ का मतलब क्या होता है, हाफ पावर का मतलब होता है अंडर रूट, है ना। आओ चलो आओ मैं समझाता हूं अभी। अब यहाँ पे L की पावर है जीरो और यहाँ पे L की पावर है y प्लस जेड। अब क्योंकि हमारे पास z की वैल्यू माइनस हाफ आ चुकी है तो y की वैल्यू हमारे पास हाफ आ जाएगी। यानी कि यहाँ पे सारी पावर बहुत अजीब आई है, इसलिए आप समझ सकते हैं क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज सारी पावर यहाँ पे बहुत अजीब फॉर्म में आपको दे रखी है। बस अब क्या करेंगे, पुट करते आओ, putting X, Y and Z in first equation. First equation क्या थी? T is directly proportional to what? K, M की पावर x, L की पावर y जो कि हाफ आई है, और g की पावर z जो कि माइनस हाफ आई है। अब जिसकी पावर जीरो है उसको तो आप हटाई दो, अब L की पावर हाफ और जिसकी पावर नेगेटिव में है उसको आप नीचे ले जाओ, क्योंकि नेगेटिव पावर का मतलब ही होता है कि वो बिलोंग तो डिनोमिनेटर से ही करता है। अब यहां पे L और G क्योंकि दोनों की पावर हाफ है तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, और यहां पे हाफ का मतलब under root L by G आ जाएगा। किसी एक की पावर हाफ होती तो बस वही अंडर रूट में आता, यहाँ पे दोनों की पावर हाफ है तो दोनों आ गए अंडर रूट में। तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला हमारे पास क्या आ गया, K under root L by G. जब आप अगले ऑसिलेशन वाले चैप्टर में पहुंचोगे तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला जब आप अलग तरीके से डिराइव करोगे, अभी तो आप डायमेंशनली कर रहे हो, तो आपको फॉर्मूला मिलेगा two pi under root L by G, यानी कि जो एक कांस्टेंट मिलेगा वो आपको टू पाई मिलेगा। अभी तो नहीं, अभी तो मैं इसको हटा रहा हूँ, ये तो मैंने आपको नॉलेज के लिए बताया कि भाई एक्चुअली में कांस्टेंट की वैल्यू यहाँ पे टू पाई आने वाली है, बट अभी तो आप यहाँ पे लिखोगे कि ये जो कांस्टेंट है वो ये जो के है वो एक कांस्टेंट है, अब इसकी वैल्यू क्या है हम नहीं जानते। तो फॉर्मेट को समझना बहुत जरूरी है, कोई भी क्वेश्चन आप कर पाओगे। सबसे पहले जिन जिन के फॉर्म में वो दे रखा है उनकी पावर जो है वो आप लेट कर लो, ठीक है। उसके बाद आप ये इक्वेशन बना लो, एल एच एस के डायमेंशन निकालो, आर एच एस के निकालो, दोनों को इक्वेट करो, और आर एच एस को कब तक सॉल्व करो पहले, जब तक एम एल टी में ना आ जाए, इक्वेट करके एक्स वाई जेड की वैल्यूज आपके पास आ जाएंगी। समझ गए भाई? तो इस तरीके से हम डायमेंशनल एनालिसिस की मदद से क्या भी कर सकते हैं, फॉर्मूले भी डिराइव कर सकते हैं। लेकिन इस तरीके से फॉर्मूले डिराइव करने के कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ नुकसान हैं। क्या नुकसान है? सबसे पहला नुकसान तो आप समझते ही हो कि we can not have the values of constants. हम इस मेथड से कॉन्स्टेंट्स की वैल्यू जो है वो प्राप्त नहीं कर सकते, यानी इससे आपको फॉर्मूला तो मिल जाएगा लेकिन उस फॉर्मूले में जो कॉन्स्टेंट्स आ रहे हैं वो क्या वैल्यू रखते हैं वो आपको नहीं मिलेगा। समझ गए? सेकंड, क्या sine theta, cos theta, tan theta ये भी डायमेंशनलेस चीजें होती हैं? जैसे कि साइन थीटा है मान लो, मैं हटा दूंगा अभी इसको, लेकिन साइन थीटा क्या होता है? Perpendicular upon hypotenuse. अब अगर मैं साइन थीटा के डायमेंशंस लिखता हूं तो परपेंडिकुलर एक लंबाई है, एल आ जाएगा, और हाइपोटेन्यूज भी एक लंबाई है तो एल आ जाएगा, एल से एल कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्वांटिटी डायमेंशनलेस आ जाएगी। अब मान लो कोई क्वांटिटी डायमेंशनलेस है, तो क्या डायमेंशनलेस क्वांटिटी फॉर्मूले में आप ऑब्जर्व कर पाओगे? नहीं, क्योंकि यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, एलएचएस के डायमेंशन को आरएचएस के डायमेंशन के बराबर रख रहे हो, लेकिन जिस चीज के डायमेंशन ही नहीं है क्या आप उसका फॉर्मूला इस तरीके से डिराइव कर सकते हो? तो आंसर है नहीं। यानी अगर आपके फॉर्मूले के अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक कॉन्स्टेंट्स आते हैं, साइन थीटा आता है, कॉस थीटा आता है, तो आप इस तरीके से उसका फॉर्मूला डिराइव नहीं कर सकते हो। तो we can not derive फॉर्मूले हैविंग ट्रिग्नोमेट्रिक कॉन्स्टेंट्स, जो हमारे पास या ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, जो हमारे पास छह ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, अगर उनमें से कोई भी एक आता है, जैसे आप कहोगे सर ऐसे कौन से फॉर्मूले हैं जिनमें ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस आते हैं, तो आगे जाके आप जानोगे ऐसे बहुत सारे फॉर्मूले हैं जिनमें हो सकता है आपके लाइफ में अभी तक ऐसा कोई भी फॉर्मूला नहीं आया हो, लेकिन आगे जाके आप जानोगे ऐसे बहुत सारे फॉर्मूले हैं जिनमें आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस मिलेंगे, उनको आप इस तरीके से डिराइव नहीं कर सकते हो। एंड थर्ड और बहुत जरूरी समझना, क्या आपको याद है कि इक्वेशन जो मैंने आपको आज लिखी भी थी v is equal to u plus A T, अब इस वाली इक्वेशन को आप डायमेंशनल एनालिसिस से डिराइव नहीं कर सकते बिकॉज यहाँ पे बीच में प्लस आ गया। अब प्लस आ गया तो क्या हो गया, आओ सुनो, यहाँ पे u और ए टी के डायमेंशन सेम होंगे और दोनों सेम डायमेंशंस की चीजों को अगर मैं ऐड करूंगा तो मुझे सेम ही चीज मिलेगी। जैसे अगर मान लो इसके डायमेंशन आते हैं एल टी माइनस वन, इसके भी आएंगे एल टी माइनस वन, तो एल टी माइनस वन और एल टी माइनस वन ऐड होके तो एल टी माइनस वन ही आएंगे ना। मीटर पर सेकंड को मीटर पर सेकंड में ऐड करूंगा तो आएगा तो मीटर पर सेकंड। तो मुझे कैसे पता लगेगा कि एल एच एस में एक से ज्यादा टर्म है या एक टर्म है? पॉइंट इज कि अगर एल एच एस और आर एच एस में एक से ज्यादा टर्म्स आ रही हैं, बीच में कहीं पे प्लस माइनस है, तो हम उन इक्वेशंस को इससे डिराइव नहीं कर सकते। हम इससे सिर्फ वही इक्वेशन डिराइव कर सकते हैं जिसके एल एच एस के इधर एक टर्म हो, एक टर्म मतलब, अ, कोई प्लस माइनस ना हो, और आर एच एस के इधर भी एक टर्म हो। जैसे अगर आप नोटिस करो तो इसमें इधर एक टर्म है यानी कि टी, और इधर भी एक टर्म है under root L by G, इसको एक ही टर्म बोलेंगे ना, अभी प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी में बात की थी। यहाँ पे भी एक ही टर्म आई थी हमारे पास जो कि आई थी क्या, पोटेंशियल एनर्जी, और इधर भी एक ही टर्म थी विच इज एम जी एच, सब मल्टीप्लाई या डिवाइड हो रहे हैं। तो एक से ज्यादा टर्म वालों को आप डिराइव इससे नहीं कर सकते। तो we can not derive फॉर्मूले having, having more than one term on either side. दोनों साइड में से एक भी साइड में अगर एक से ज्यादा टर्म है, बीच में प्लस माइनस है, तो उन फॉर्मूलों को भी आप इनसे डिराइव नहीं कर सकते हो। ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी होगी, समझ गए। तो ये तीन हमारे पास लिमिटेशन आती हैं डायमेंशन, बट अगर अदरवाइज बात करें तो ये तरीका बहुत अच्छा है इक्वेशंस को डिराइव करने का। आपको यहाँ पे बड़े अच्छे तरीके से फॉर्मूले मिलते हैं, बड़े नीट एंड क्लीन तरीके से फॉर्मूले मिलते हैं, समझ गए। तो यहाँ पे हमारे पास डायमेंशनल एनालिसिस की तीनों प्रॉपर्टीज, तीनों यूजेस एक्चुअली में खत्म होते हैं, ठीक है जी। एक बार थर्ड वाली एप्लीकेशन को आप रिवाइज कर लीजिए, फिर आगे आज के एक छोटे से टॉपिक पर चलेंगे, सिग्निफिकेंट फिगर, फिर पढ़ेंगे राउंडिंग ऑफ, फिर उसके दो रूल, और हमारे पास उसके एक दो क्वेश्चन, चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो जल्दी से एक बार इससे पहले का सब रिवाइज कर लीजिए खटाक से।
ठीक है भाई, तो आई होप पढ़ लिया आपने पिछला सारा। अब हम बात करते हैं एक बहुत ही छोटे से टॉपिक के बारे में जो कि है significant figure. Significant figures, round off, ये जो मैं पढ़ाने वाला हूँ आपको, ये आप केमिस्ट्री में भी पढ़ोगे फर्स्ट चैप्टर के अंदर, ध्यान रखना। तो दोनों में रिपीट होता है, तो किसी एक जगह भी पढ़ लो, बात एक ही है, बिकॉज <laughs> कंसेप्ट तो सिमिलर ही है। चलो अब सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होता है। सबसे पहले तो जब आप बड़े होके साइंटिफिक कैलकुलेटर का इस्तेमाल करोगे, अभी तो आपने नॉर्मल कैलकुलेटर्स का इस्तेमाल किया होगा, या फिर जब आप बिलिंग वगैरह करोगे, या फिर आप एक सॉफ्टवेयर्स बनाओगे, या और बहुत सारी जगहों पे आपको सिग्निफिकेंट फिगर्स का इस्तेमाल होगा, ठीक है ना। सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या हैं ये तो अभी हम पढ़ रहे हैं, लेकिन धीरे-धीरे आप समझोगे कि सिग्निफिकेंट फिगर्स का हम लोग इस्तेमाल कहाँ करेंगे, ये क्या हो रहा है ना, तो वो आप समझोगे। जैसे कि आपने कभी ये सोचा कि किसी भी पैकेट के पीछे जब आप कोई, कोई, कोई मान लो बिस्किट खरीद के लाते हो या आप कोई भी चिप्स का पैकेट खरीद के लाते हो, तो उस पर ऐसा लिखा होता है रुपीज़, मतलब रुपीज़ का साइन कैसे भी, रुपीज़ टेन पॉइंट जीरो जीरो लिखा होता है ना। अब अगर 10, मैं फ्रंट की बात नहीं कर रहा हूँ, फ्रंट में तो वो जो एडवर्टीजमेंट करते हैं कि अब 10 रुपए का है वो अलग बात है, लेकिन पीछे जाके जहाँ पे उसकी एक्सपायरी डेट वगैरह लिखी होती है, वहाँ पे जो प्राइस लिखे होते हैं वो ऐसे क्यों लिखा होता है? 10 रुपए के चिप्स को वो सिर्फ 10 क्यों नहीं लिख रहे हैं, पॉइंट जीरो जीरो क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि इससे ना उनको जो बिलिंग वगैरह होती है उसमें आसानी होती है। अगर कोई भी चीज़ उनके पूरे सॉफ्टवेयर में ऐसी चढ़ती है जो कि दस रुपये पचास पैसे की है, तो उनको यहाँ पे भी टेन पॉइंट जीरो जीरो लगाना पड़ता है। ये आप धीरे-धीरे सीखोगे। बट अभी हम पढ़ रहे हैं कि सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होता है और इनको पढ़ने के कुछ रूल्स हैं, और हर एक रूल के ऊपर हम एक-एक यहाँ पे एग्जाम्पल जो है वो साथ-साथ करते चले जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा करता हूँ कि मैं सिग्निफिकेंट फिगर को यहाँ पे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि हम साथ-साथ इसके जो रूल्स हैं उनको भी पढ़ते चले जाएं, ठीक है। आई होप ये आप पढ़ तो पा रहे होगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो सबसे पहला रूल क्या कह रहा है? सबसे पहला रूल कह रहा है कि जो भी नॉन जीरो फिगर्स होती हैं, जैसे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ये सारी की सारी हमेशा सिग्निफिकेंट होती हैं। यानी अगर मैं आपको फर्स्ट वाले रूल के एग्जांपल दूं, मान लो लिखा हुआ है 3 4 9 2, तो यहाँ पे कितनी सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गई? 4, क्योंकि ये सारी नॉन जीरो हैं। मान लो कहीं पे लिखा हुआ है 4.53, तो यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स हमारे पास हो जाती हैं। तो कोई भी नॉन जीरो जो फिगर होती है, जो भी, जो भी जीरो के अलावा जितने भी हमारे पास नौ नंबर हैं, वो सारे के सारे क्या कहलाए जाते हैं? सिग्निफिकेंट जो है वो कहलाए जाते हैं, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल है। सेकंड कहता है अगर कोई जीरो है जो कि नॉन जीरोस के बीच में आ रहे हैं तो वो भी सिग्निफिकेंट कहलाए जाएंगे। जैसे 307 में ये जीरो नॉन जीरोस के बीच में आ रहा है तो यहाँ पे 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगी। मान लो 370408, अब यहाँ पे जो ये दोनों जीरोस हैं वो नॉन जीरोस के बीच में आ रहे हैं तो इनको आप सिग्निफिकेंट बोलोगे। जैसे 1 2 3 4 5 6, तो यहाँ पे 6 सिग्निफिकेंट फिगर आ जाती हैं, यानी कि 5 point zero three two zero seven. अब ये जीरोस भी नॉन जीरोस के बीच में आ रहे हैं तो ये भी सिग्निफिकेंट कहलाए जाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे भी छः सिग्निफिकेंट फिगर हमारे पास हो जाएंगे। ठीक है जी, तो रूल नंबर सेकंड भी बहुत आसान हुआ। फर्स्ट ने कहा सारे नॉन जीरो सिग्निफिकेंट है और सेकंड ने कहा अगर कोई जीरो नॉन जीरो के बीच में आ रहे हैं तो वो भी सिग्निफिकेंट है। थर्ड रूल कहता है अगर कोई जीरो नॉन जीरो से पहले आ रहे हैं, है ना, लीडिंग जीरोस जो कि नॉन जीरो से पहले आ रहे हैं वो कभी भी सिग्निफिकेंट नहीं होंगे। आओ रूल नंबर थर्ड का एग्जांपल लें, जैसे zero zero four seven three है। अब ये जीरोस नॉन जीरोस के पहले आ रहे हैं तो आप इन दोनों को सिग्निफिकेंट नहीं मानोगे, तो यहाँ पे सिर्फ ये तीन सिग्निफिकेंट फिगर ही माने जाएंगे। जैसे कि मान लो zero seven zero seven zero seven है, अब यहाँ पे ये दोनों जीरो जो है वो नॉन जीरोस के बीच में है, तो इन्हें तो आप सिग्निफिकेंट कहोगे, लेकिन ये सिग्निफिकेंट नहीं होगा बिकॉज ये नॉन जीरो के आगे है। तो एक दो तीन चार पाँच, तो पांच यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर्स हो जाएंगी। Zero point zero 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 three. अब यहाँ पे ये सारे जीरो थ्री के आगे हैं, नॉन जीरो के पहले हैं, तो ये सारे सिग्निफिकेंट नहीं होंगे, सिर्फ यहाँ पे एक ही फिगर होगी जो कि सिग्निफिकेंट होगी। ठीक है, तो पहला रूल, दूसरा रूल, तीसरा रूल। अब चौथे रूल में क्या लिखा हुआ है, अगर जो जीरोस हैं वो नॉन जीरोस के बाद में आ रहे हैं और कोई डेसिमल नहीं लगा हुआ है तो आप उन्हें भी सिग्निफिकेंट नहीं कहोगे। जैसे फोर्थ रूल के लिए अगर मैं समझाऊं आपको, और मान लिखा हुआ है four seven zero zero zero, तो यहाँ पे जो जीरो नॉन जीरो के बाद में आते हैं अगर डेसिमल नहीं लगा हुआ है तो आप उन्हें सिग्निफिकेंट नहीं कहोगे। मैं ऐसा करता हूं चौथा और पांचवा रूल आपको साथ में समझाता हूं, लेकिन वहीं पे अगर four seven zero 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 point zero लिखा हुआ है और डेसिमल आ जाता है तो डेसिमल आते ही आप उन्हें भी सिग्निफिकेंट कंसीडर करने लग जाओगे। जैसे यहाँ पे कोई डेसिमल नहीं है तो हमारे लिए यहाँ पे सिर्फ दो सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, लेकिन यहाँ पे डेसिमल आ गया तो ये सारे जीरो जो नॉन जीरोस के बाद, नॉन जीरो के आगे वाले नहीं, नॉन जीरो के आगे वाले हमेशा सिग्निफिकेंट नहीं होंगे। कुछ भी हो जाए, दुनिया इधर से उधर हो जाए, नॉन जीरो के आगे वाले कभी भी सिग्निफिकेंट नहीं होंगे, लेकिन नॉन जीरो के पीछे वाले सिग्निफिकेंट नहीं होंगे अगर डेसिमल नहीं है तो, अगर डेसिमल है तो होंगे। तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, छः सिग्निफिकेंट फिगर हमारे पास आ जाती हैं। जैसे मान लो आता है हमारे पास one seven two zero zero zero, तो यहाँ पे सिर्फ तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स होंगे क्योंकि डेसिमल नहीं है। लेकिन यहाँ पे आता है हमारे पास मान लो zero point zero zero three zero zero, अब क्योंकि यहाँ पे डेसिमल है तो जो नॉन जीरो के बाद वाले जीरो हैं वो सिग्निफिकेंट होंगे, लेकिन पहले वाले कभी भी नहीं होंगे। तो ये वाला होगा, ये वाला होगा, ये वाला भी होगा, तो तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स यहाँ पे हमारे पास हो जाएंगी। ठीक है जी, तो मैंने आपको पांचवा रूल भी समझा दिया और छठा रूल भी समझा दिया, बेसिकली देखा जाए तो, है ना। हाँ ठीक है, अब अगर हम लोग बात करें हाँ ठीक है, डेसिमल लगा हुआ तो मैंने समझा दिया, ठीक है, शायद ये दोनों बार रिपीट हो गया। अब सेवन जो कि आखिरी रूल है वो साइंटिफिक नोटेशन के लिए है। साइंटिफिक नोटेशन समझते हो ना, जब कोई भी चीज लिखी जाती है ए इंटू में टेन की पावर बी के टर्म्स में, तो अगर कोई भी नंबर ऐसे लिखा हुआ है, जैसे कि आओ मैं आपको छठे रूल के लिए कराऊं, मान लो लिखा हुआ है 1.7 इंटू में टेन की पावर थ्री, तो जब आप ऐसे कोई टर्म में सिग्निफिकेंट फिगर्स देखोगे तो आपको सिर्फ इसमें ही सिग्निफिकेंट फिगर्स ऊपर के रूल लगा के देखनी है, इसमें नहीं। तो देखो क्या लिखा हुआ है, फॉर एनी वैल्यू जो कि साइंटिफिक नोटेशन के फॉर्म में लिखी जाती है उसमें आप ए इंटू में टेन के पावर एक्स के फॉर्म में लिखते हो तो आपको सिर्फ ए जो है इसमें सिग्निफिकेंट फिगर देखनी है, उसमें नहीं। तो जैसे यहाँ पे 1.7 है तो यहाँ पे दो सिग्निफिकेंट फिगर्स हमारे पास हो जाएंगी। अगर मान लो 0.030 इंटू में 10 के पावर 4 लिखा हुआ है तो यहाँ पे क्या है 1, ऑब्वियसली बात है साइंटिफिक नोटेशन के फॉर्म में नहीं है तो आप इसे 3.0 भी लिख सकते हो। अगर आप इसे 3.0 इंटू में 10 की पावर 4, सॉरी फिर तो 2 हो जाएगा, 2 लिखते हो तो भी आपको इसी में सिग्निफिकेंट फिगर देखनी है जो कि डेसिमल लगा हुआ है तो 0 आएंगे, तो यहाँ पे दो सिग्निफिकेंट फिगर हमारे पास हो जाएंगी। हाँ ओके, आपके मन में आ रहा होगा कि यहाँ पे हम सिग्निफिकेंट फिगर क्यों पढ़ रहे हैं, मैंने आपको बताया, या पूरी 11th में शायद ही समझ पाओ कि हम सिग्निफिकेंट फिगर क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज या आप आगे जाके समझोगे जब आप ये पढ़ोगे कि भाई साइंटिफिक कैलकुलेटर कैसे काम करता है, सॉफ्टवेयर कैसे डेवलप होते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। डन है, ओके हो, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं राउंड ऑफ, और फिर इन दोनों को मिला देंगे और इन दोनों को मिला के एक दो क्वेश्चन करेंगे, चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। अब राउंड ऑफ के भी तीन रूल्स होते हैं, इनको हम टॉपिक से करेंगे। पहले बात तो राउंड ऑफ का मतलब पता है ना कि जहां पे आपके पास डेसिमल प्लेसेस ज्यादा हो लेकिन आपको कम डेसिमल प्लेसेस पे काम करना हो तो वहां पे राउंड ऑफ काम आता है। ये सेवन्थ एट्थ में पढ़ा हुआ है तो थोड़ा सा फास्ट पढ़ाऊंगा तो ध्यान से इसको समझना, ठीक है। जैसे कि मान लो कहीं पे लिखा हुआ है सेवन पॉइंट थ्री टू फोर और आपको इसे दो डेसिमल तक राउंड ऑफ करना है, ठीक है। तो पहला रूल कहता है कि आपको जहां तक भी राउंड ऑफ करना हो उसका अगला नंबर देखना है। अगर उसका अगला नंबर पांच से छोटा है तो आप उसे वैसे ही छोड़ाओगे। जैसे यहां पे हमें से पॉइंट थ्री टू तक राउंड ऑफ करना है तो टू के बाद जो नंबर है फोर वो पांच से छोटा है तो आप इसे ऐसे ही छोड़ाओगे, यानी अगर आप इसे राउंड ऑफ करोगे तो सेवन पॉइंट थ्री टू करोगे। ऐसे ही मान लो अगर आपके पास एक और नंबर होता वन वन पॉइंट वन फोर थ्री और आप इसे दो डेसिमल तक राउंड ऑफ करते तो अगला नंबर पांच से क्या है, छोटा है, तो आप इसे वन वन पॉइंट वन फोर ही छोड़ाओगे। एक और एग्जांपल ले, अगर मान लो आपके पास है thirty point three seven two four और आपको इसको इस बार मान लो तीन डेसिमल तक, ये तो आपकी जरूरत है ना कि कहां तक राउंड ऑफ करना है, तीन डेसिमल तक करना है, तो यहाँ पे अगला नंबर पांच से छोटा है तो इसे आप थर्टी पॉइंट थ्री सेवन टू जो है वो लिख दोगे।
लेकिन रूल नंबर सेकंड क्या कहता है भाई? रूल नंबर सेकंड कहता है कि अगर आपके पास जो अगला नंबर है वो पांच से बड़ा है तो आपको एक बढ़ा के आना होगा। जैसे कि मान लो 7.322 के बाद यहाँ पे 4 के बजाय मान लो 7 होता और आपको इसे यहां तक राउंड ऑफ करना होता, तो अगला नंबर पांच से बड़ा है तो आप इसे एक बढ़ा के आओगे, यानी कि 7.33 करके आओगे अगर पांच से बड़ा है तो, है ना। अगर आपका जैसे आता है मान लो इसी में मान लेते हैं 30.3372, इसके बाद 9 होता है और आपको यहां तक राउंड ऑफ करना होता, तो ये पांच से बड़ा है तो आप इसे 30.373 करके आओगे। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि अगर अगला नंबर पांच ही हुआ तो क्या करना। ऑब्वियस सी बात है, तीन रूल मैंने आपको बताए थे। एक रूल है पांच से छोटा होगा तो वही छोड़ देंगे, पांच से बड़ा होगा तो एक बढ़ा के आ जाएंगे। बट अगर पांच ही हुआ तो क्या करेंगे? जैसे कि मान लो थर्टी पॉइंट, या सिमिलर एग्जांपल लेंगे ताकि आप कंपेयर कर पाओ। 7.32 के बाद मान लो अगर 5 है तो यहां पे राउंड ऑफ करते हुए आपको क्या करना है, अगर 5 है और उससे पहले वाला नंबर अगर इवन है तो सेम छोड़ दोगे। जैसे 5 है, अब इससे पहले वाला नंबर जो है वो आप देख सकते हो कि इवन है तो सेम छोड़ दोगे। लेकिन वहीं पे अगर 7.33 होता और 5 होता और अगर उससे पहले वाला नंबर ऑड है तो आपको उसे इवन बना के आना होगा एक ऐड करके। जैसे यहाँ पे 3 के बाद 5 है तो 7.34 करके आओगे ताकि ये क्या बन जाए, ये बन जाए इवन, ये बन जाए इवन। समझ गए? इसके एक दो एग्जांपल और कराता हूं। चलो मान लो यहाँ पे आया हमारे पास one one point three four seven five, अब मुझे इसे 3 तक राउंड ऑफ करना है, ठीक है। तो वन वन पॉइंट थ्री फोर तो आ गया। अब 7 के बाद का नंबर 5 है, 5 है तो मुझे इवन बना के आना है, तो 7 को मैं बना के आऊंगा 8। लेकिन मान लो यहाँ पे वन वन पॉइंट थ्री फोर सिक्स होता और मुझे इसे 3 डेसिमल तक राउंड ऑफ करना होता तो मैं इसे 3 4 6 पे ही छोड़ूंगा, बिकॉज 5 है तो अगर वो इवन है तो इवन पे छोड़ना है, ऑड है तो उसे इवन बना के आना है। डन है, सिंपल सा काम है, कुछ नहीं है। अब राउंड ऑफ का मुझे इस्तेमाल कहाँ करना है, तो यहां पे हमारे पास एक और ये दो रूल आते हैं जो कि हमें राउंड ऑफ में हेल्प करेंगे, ठीक है। कैसे? मान लो मैं कोई दो चीजों को आपस, ये इसके ऊपर एक क्वेश्चन आता है एनसीईआरटी में, इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हैं। जब एनसीईआरटी करा रहा हूँ इसी चैनल पे, अच्छा मैंने आपको बताया था पिछली बार हम लोगों ने ज्यादातर चैप्टर्स के क्योंकि वन शॉट करवा दिए थे, तो इस बार हम लोग क्वेश्चंस पे थोड़ा ज्यादा काम करने वाले हैं, बिकॉज हमने पिछली बार क्वेश्चंस पे काम थोड़ा कम किया था लेकिन वन शॉट्स पे थ्योरी पे ज्यादा किया था। तो इस बार हम लोग काफी क्वेश्चंस भी यहाँ पे आपको करवाने वाले हैं। बट अगेन मैं फिर से बोलूंगा, अगर आपको डेली तरीके से प्रैक्टिस करनी है, अपने इलेवेंथ को स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि इलेवेंथ कमजोर हो गई तो ट्वेल्थ अफेक्ट होती ही होती है, तो अच्छा, मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ, हमारे हमेशा इलेवेंथ से ज़्यादा ट्वेल्थ के कोर्स क्यों बिकते हैं? क्योंकि इलेवेंथ में ना कहीं ना कहीं बच्चों को लगता है कि मैंने टेंथ में यूट्यूब से पढ़ाई की तो इलेवेंथ में भी हो जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा यूट्यूब से पढ़ाई नहीं होती, होती है, बट इलेवेंथ में क्योंकि सारे सब्जेक्ट सारे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो अलग हो जाती है, हर एक चैप्टर बहुत डिटेल में पढ़ाई माँगता है, डेप्थ में जाना पड़ता है, तो इसलिए बच्चे के कंसेप्ट वीक रह जाते हैं और ट्वेल्थ अफेक्ट होती है। और इसलिए सिर्फ दो हज़ार रुपये के लिए हम लोग अपने जीवन के साथ खेल नहीं सकते। मैं अच्छा मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप सिर्फ यहीं का ही कोर्स लो, लेकिन कोई भी एक पेड कोर्स आपके पास होना बहुत ज़रूरी है या ऑफलाइन जाना बहुत ज़रूरी है इलेवेंथ क्लास में। अगर आप ऑफलाइन अफोर्ड कर सकते हो तो और अच्छी बात है, नहीं तो आपको एक पेड कोर्स लेना ज़रूरी है ताकि एक गाइडेंस मिलती रहे, डिटेल में लेक्चर मिलते रहें। क्योंकि हम इलेवेंथ में लाइव भी बहुत कम जाते हैं, क्योंकि टेंथ में क्या होता है सबके पेपर एक साथ हो रहे हैं, लाइव जाते हैं, इंटरेक्शन हो पाता है। यहाँ पे तो लाइव भी बहुत कम है, लेकिन पेड बैचेस में सारी क्लासेस भी लाइव होती हैं। चलो आओ, अब अगर मुझे दो चीज़ों को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई, तो क्या लिखा हुआ है देखो यहाँ पे। अभी तक देखो होगा क्या, मान लो मैं आपको एक नंबर देता हूं और वो है three seven point four three two और इसको मल्टीप्लाई करना है मान लो मुझे fifty three point eight two से, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई, ऑब्वियस सी बात है मैं इसके लिए कैलकुलेटर यूज करूंगा। अब आप कहोगे सर मल्टीप्लाई, अगर आप कहोगे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करवा रहे हैं हमसे इलेवंथ क्लास में, आओ जरा समझे। अगर मैं thirty seven point four three two को मल्टीप्लाई करता हूं fifty three point eight two से, तो मेरे पास क्या हो गया, ये ये क्या बात हो गई, thirty seven point four three two को मल्टीप्लाई करता हूं fifty three point eight two से, तो मेरे पास आंसर आ जाता है, ध्यान सुनना, two zero one four point five nine zero two four. अब इतना बड़ा तो आंसर मैं एग्जाम में छोड़ के नहीं आऊंगा। तो अब हमने जो राउंड ऑफ और सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ा है उसका यहाँ पे रूल लगेगा। देखो ऊपर क्या लिखा हुआ है कि जब भी आप दो चीजों को मल्टीप्लाई या डिवाइड कर रहे हो तो जो फाइनल आंसर है उसको आपको छोड़ना है लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर्स में। मतलब आपने इसको मल्टीप्लाई किया और उसमें आपके दो नंबर थे, मैं यहाँ पे लिख रहा हूं, हटा दूंगा। आपने इसको मल्टीप्लाई किया है, इसमें कितनी सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, एक दो तीन चार पांच, और इसमें कितनी सिग्निफिकेंट फिगर है, चार। तो कम किसके पास है, इसके पास, जो कि कितनी है, चार। तो आपको फाइनल आंसर भी चार सिग्निफिकेंट फिगर में ही छोड़ना है। इसमें पांच है, इसमें चार है, याद रखना। तो रूल कहता है कि आप जब दो चीजों को आपस में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो final answer least significant figure में छोड़ना है, जो कि यहाँ चार है। अब अगर चार है तो मतलब मुझे इसको यहां तक राउंड ऑफ करना है, तो अगला नंबर पांच है। अब पांच कौन सा नंबर होता है भैया, पांच होता है। तो आपको उससे पहले वाले को इवन बनाना है, क्या वो इवन ही है, तो आंसर है हाँ। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, टू जीरो वन फोर। अगर मैं इसको यहां तक राउंड ऑफ करूंगा तो आंसर आ जाएगा टू जीरो वन फोर, क्योंकि मुझे चार सिग्निफिकेंट फिगर में छोड़ना है। आओ एक और एग्जांपल लेते हैं। मान लो मुझे मल्टीप्लाई करना है वन पॉइंट थ्री टू फोर को मल्टीप्लाई करना है टू पॉइंट सेवन से। अब अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ one point three two four into में मैं करता हूँ टू सेवन, तो आंसर कितना आ जाता है? आंसर आ जाता है 3.5748। अब यहाँ पे सिग्निफिकेंट फिगर चार है, यहाँ पे दो है, तो मेरे को आंसर दो में छोड़ना होगा, ठीक है, ठीक है, क्योंकि ये रूल कहता है। अब अगला नंबर पांच से बड़ा है तो यहाँ पे एक बढ़ाएंगे और आंसर 3.6 आ जाएगा। तो जब भी आप दो चीजों को मल्टीप्लाई करोगे आज के बाद या डिवाइड करोगे, डिवाइड में भी सेम है, तो जो फाइनल आंसर है वो आपको least number of significant figure में छोड़ना है, ठीक है। और आज का आखिरी काम, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में थोड़ा सा अलग काम है। एडिशन और सब्ट्रैक्शन में आपको उसे लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर में नहीं छोड़ना है, आपको उसे लीस्ट डेसिमल प्लेस पे छोड़ना है। आओ समझे कैसे। मान लो आपको 1.24 को ऐड करना है, मान लो फाइव पॉइंट थ्री में, ठीक है, तो ऐड करके क्या आएगा? अगर मुझे इनको ऐड करना है तो आ जाएगा 6.54, ठीक है। अब आपको आंसर किस में छोड़ना है? जिनको आपने ऐड किया है उनमें जो least number of decimal place है, ऐड सब्ट्रैक्ट करते हुए आपको सिग्निफिकेंट फिगर्स नहीं देखनी है, डेसिमल प्लेस देखने हैं। जैसे यहाँ पे कितने डेसिमल प्लेस हैं? दो। डेसिमल के बाद कितने नंबर है उसको डेसिमल प्लेस कहते हैं। यहाँ पे कितने डेसिमल प्लेस हैं? दो। तो यहाँ पे कितने डेसिमल प्लेस है? एक। तो आपको फाइनल आंसर एक डेसिमल प्लेस पे ही छोड़ना है। जैसे यहाँ पे 6.5 है तो मुझे यहीं पे छोड़ना है। अब इसका अगर नंबर पांच से क्या है? छोटा है, तो मैं इसे 6.5 पे छोड़ दूंगा। आओ इसके मैं दो क्वेश्चन कराऊंगा आपको और, ठीक है। मान लो आपको 10.329 में ऐड करना है 0.3, कितना आसान सिंपल है। अब यहाँ पे तो हमारे पास आ जाएगा 10.629। अब लेकिन ये फाइनल आंसर नहीं है। कैसे? इसमें डेसिमल के बाद कितने नंबर है? तीन। इसमें कितने डेसिमल के बाद? एक। तो मुझे एक पे छोड़ना है डेसिमल के बाद, यानी यहां तक। अगला नंबर पांच से छोटा है तो 10.6 पे छोड़ना है। जैसे यहां पे अगर आओ, मान लो आया 0.0003 को मुझे ऐड करना है मान लो 100.43 में, ठीक है। चलो ऐसा करो, क्योंकि आज का आखिरी सवाल भी है, इसको ऐड करो और इसका फाइनल आंसर भी कमेंट सेक्शन पे लिखो। खत्म करें फिर आज, इतना करो भाई, देखो मजा आना चाहिए, ठीक है, इतना कर दो, हाँ जल्दी से जल्दी से ऐड भी कर दो, आंसर भी निकाल दो, राउंड ऑफ भी कर दो, सब कर दो कमेंट सेक्शन पे प्लीज। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, हम्म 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 ओके ओके ओके, हो गया होगा अब तक, हो गया होगा अब तक, डन। अब यहां पे आपने अगर इसे ऐड किया तो आंसर 100.4303 आ गया होगा, इतना तो ठीक है।
हाँ, अब सुनो, यहाँ पे डेसिमल प्लेस कितनी है, एक दो तीन चार, यहाँ पे कितनी है दो, तो इसका मतलब है आपको फाइनल आंसर सिर्फ दो डेसिमल प्लेस पे छोड़ना है। अगला नंबर क्या है, जीरो, जो कि पांच से छोटा है, तो हंड्रेड पॉइंट फोर थ्री आ जाता। अगर यहाँ पे मान लो एट आता तो मैं इसे हंड्रेड पॉइंट फोर फोर कर देता, बट अभी यहाँ पे जीरो है तो ये आंसर आ गया। ठीक है, अब क्योंकि ये चैप्टर वन शॉट में खत्म हुआ है तो आप जितने ज्यादा क्वेश्चन इसके बनाओगे उतना बढ़िया है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि आपको अगले में क्या चाहिए, क्या आपको अगले ही चैप्टर का वन शॉट चाहिए मोशन इन स्ट्रेट लाइन का, जो कि हमने यहाँ पे डाला हुआ है विद एक्सपेरिमेंट। इस बार हम लोग सोच रहे हैं कुछ नए तरीके से डालें, उसके ऊपर प्लान्स आ रही है, क्या पता अब हम जो अगला वन शॉट डालें वो मई में डालें। मैं देखो ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, मेरी बात को समझना। ये वन शॉट क्यों डाला है, ताकि आपको यहाँ पे पता चल जाए कि भाई ठीक है हम अपनी पढ़ाई यहाँ पे शुरू कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ पे पढ़ाना बंद कर देंगे क्योंकि पेड बैच ले आए हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। पूरा सिलेबस तो कराएंगे, ऑब्वियस सी बात है, बट अभी क्योंकि बहुत सारे बच्चों का रिजल्ट भी नहीं आया, बहुत सारे बच्चों का क्या मतलब सीबीएसई बोर्ड का तो आया ही नहीं है, और जब आएगा तो बहुत सारे बच्चे तब स्ट्रीम चुनेंगे, तो इसलिए अभी मैं यहाँ पे रुकूंगा, वन शॉट्स उतने नहीं डालूंगा मैं यहाँ। हो सकता है अब अगला, जैसे ये वाला वन शॉट हमने अप्रैल पंद्रह के आसपास डल रहा है ना, तो वो वाला अगला वन शॉट हो सकता है मई में डले, या हो सकता है अप्रैल लास्ट में डले, ताकि आप इसको भी अच्छे से देख लो, जज भी कर लो कि आपको science लेनी है नहीं लेनी है, जिसने नहीं ली है। और जिसने ली है मैं चाहूंगा कि आप पेड बैच में आ जाए अभी, अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, नहीं तो रुकते हैं। और आप मुझे बताओ क्या मुझे अगला वन शॉट जल्दी डालना चाहिए, या मैं अभी इसके एक ऐसा कोई लेक्चर लेके आऊं जहां पे मैं इसी के आपको बहुत सारे क्वेश्चंस कराऊं। ठीक है, जैसा आप बोलोगे। बाकी मुझे लगता है मैं इसी चैप्टर के क्वेश्चंस पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए पहले, बाकी जैसा आप बोलो। तो मिलते हैं। अगर आपको ये वन शॉट अच्छा लगा, आपको सब समझ में आया, तो एक प्यारा सा कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, thank you.